करते हैं स्टार्ट कल काँ पे पहुंचे हैं रोग जी कौन कौन सा फंक्शन कर लिया सब्सक्राइब जी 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 और पहले हमने आगे स्टार्ट कर लिया था कि उसके जो पॉलिटिकल सिस्टम के फंक्शन्स हैं वो कौन कौन से हैं तो उनको हमने तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया था एक बाइक किपबिलिटी एक बाइ मेंटिनेंस एंड अड़ेप्टेशन और जी रेगुलेटिव जी थर्ड है कनवर्जिन्स का बिलकुल ठीए चर्ड़े एक हो गया कनवर्जिन्स एक हो गया केपिबिलिटी और एक हो गया अड़ेप्टेशन और हमने कौन से शुरू किया है जी हमने शुरू किया है बाइ केपिबिलिटी डाणोगे जी याद जी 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 तो अब स्टार्ट करते हैं रही पॉलिटिकल सिस्टम है उसमें से जो एक्स्ट्रा प्रड़क्शन है या जो प्रड़क्शन है उसके उपर जो स्टेट है या पॉलिटिकल सिस्टम है वो कुछ एक्स्ट्रा amount जो एफ़ो아 in कौरパडरेट करता है ताकि वो पैसे जुए क्या हो सके उनको आफ सेंट्रल जो बाडी है पुलिटिकल सिस्टम में वो उनको क्या कर सके कलेक्ट कर सके और रि टिस्टिब्यُट जो है वो कर सके जी नम्र टू बे क्या थे जी रेगुलेटिव इसमें हमने बात की थी law in order की ठीक है जी conversion के उपर ही अच्छा भी चले ठीक है वो एक दफ़ा दुबारा हम एक दफ़ा रवियन कर लेते है ठीक है वो मुझे भी जहन में नहीं आ रहा था जी और उसके बाद हो गया नमबर सी तो डिस्टिब्यूटिव में क्या है जी जिसके अंदर आपने goods, services और production उसको क्या करना है society के अंदर कैसे manage करना है कैसे organize करना है कैसे distribute करना है जी number four पे क्या था जी responsive के कोई भी दुनिया का political system है तो वो जो अपने citizens हैं जो अपने लोग हैं, उनकी जो भी needs and response आते हैं उनको क्या करता है respond करता है, उनको जो है वो क्या कहते है, correct करता है उनको responsive होता है, उनकी जो needs होती है उनके मकाबले में, उनको कोई ना कोई जवाब जो है वो provide करता है और पांच्वा है, symbolic symbolic पांचवा है symbolic जी तो symbolic में क्या है कि जिसके अंदर कोई भी दुनिया का political system है वो कुछ monuments को कुछ symbols को use करता है ताके overall society के अंदर एक एक value रहे लोगों की identity रहे लोगों को जो है वो एक sense of association फील होती रहे for example flags है ठीक है ये हर country या दुनिया का कोई भी स्यासी निजाम है तो वो अपने साथ कोई ना कोई symbol जो है उसको attach करता ही करता है और इसी तरह हमारे different monuments वगरे हैं जैसे मिनारे पाकिस्तान है जैसे हमने अपनी Parliament की उपर कलमा लिक के रखा हुआ है या इस तरह America के अंदर Statue of Liberty है तो ये सारे वो symbolic functions है जो कोई भी political system जो वो क्या कर रहा होता है परफॉर्म कर रहा होता है जी next time आएंगे जी system की adaptation और उसके हसाब से इसमें हमने दो की बात की थी एक political socialization political socialization और दूसरा political recruitment जी तो सबसे पहले आपने याद रखने हैं कि अगर हम society world को understand करते हैं तो इसका मतलब है कि जब human beings जो है वो society में आएंगे तो उन्होंने जब society में आना है तो of course they have become the part of collective life इस्तमाई जिना है सबने मिलके इस्तमाई तोर पर एकठे रहना है तो जब आपने इस्तमाई तोर पर एकठे रहना है तो फिर आपको उसकी management के लिए क्या develop करना पड़ेगा कोई ना कोई political system develop करना पड़ेगा तो society जब अपने लिए political system develop करती है तो इसका मतलब है कि वो जो individual है उसको आपने अब क्या करना है उसको आपने इस political system के accordingly manage करना है organize करना है train करना है उसको इसके साथ attach करना है उसको सिखाना तो ये सारा process कैसे होगा जब वो individual इस system से जुड़ी हुई values, norms, institutions, authority जी उसके उसके अंदर मौजूद जो laws है जो भी उसके अंदर rights है, power arrangements है तो इस बंदे को हमने क्या किया उस political system के accordingly क्या करना शुरू कर दिया train करना शुरू कर दिया train करना शुरू कर दिया तो ये जो training है ये किस के थूँ होगी ये training होगी उन institutions के थूँ जिनका काम है इनसान को politically socialize करना यानि के इनसान को वो norms, वो psychology, वो mentality, वो expectations, वो role ठीक है वो सब कुछ सिखाना ताके बंदा जो है वो एक अपना political expression, political participation कर सकता हो तो वो institutions कौन से हैं कुछ institutions का तालुग directly, खैर तो सारे institutions का तालुग की society से होता है लेकिन family, mosque, school, peer groups, आपकी political parties, आपके political leaders, ठीक है social media, education, कोई revolutions, कोई ऐसी social या political movements imagine करें अगर आप anti-slavery movement के दुरान पैदा हुए है तो आपकी जो सोच होगी, वो उस टाइम जो current हलाद चल रहे होंगे कोई movement चल रही होगी, कोई बड़ा revolution आ रहा होगा तो वो आपकी सोच को वो क्या करेगा, one way or the other way impact करेगा तो ये वो सारे institution है, जो कौन सा role perform करते है political socialization का अब दुनिया का कोई भी system है, खाव जुमूरी है, खाव जुमूरी है उन्होंने अपने जो शहरी है, उनको उस system के अंदर क्या करने के लिए train करने के लिए, या आपने अच्छा काम ये करने है कि आपने दो examples दे देनी है, एक democracy की और एक आपने चाइना की बतोरे example के जिन मुलकों में liberal democracy है, वहाँ पर जो values है लोगों को की जो political socialization है, वो की जाती है around the values of freedom, equality of rights, equality of opportunity universal equality, private property, democracy, self-expression, self-government क्योंकि ये सारे जो मैंने भी words बोलें, इनका तालुक इसके साथ है जी democracy के साथ है, लेकिन जब आप यहाँ पर हैं, तो यहाँ पर आपको class struggle, revolutionary mindset ठीक है उसके बाद आपको यहाँ पर collectivism, उसके बाद यहाँ पर आपको one party ठीक है यानि कि ये इस तरह की control, ज्यादा से ज्यादा जो power है वो किस के पास है वो state के पास है, तो दोनों तरफ जो है, दोनो states या दोनो in fact states नहीं कहना चाहिए दोनो political systems क्या कर रहें, जो अपने शहरी हैं, उनके लिए एक function perform कर रहें and that function is political socialization अच्छा जब ये political socialization हो रही होती है ना, यानि कि जितने भी individual हैं वो ये सारा कुछ क्या कर रहे होते हैं learn कर रहे होते हैं तो असल जो political system का इम्तिहान होता है, वो होती है उसकी political recruitment अब ये political recruitment क्या है? political recruitment है, कि कोई भी political expression ले लिया जाए आपने कुछ सियासी जमात जोइन कर ली है या किसी सियासी जमात ने आपको representation का मौका दे दिया है ये भी system की क्या है? recruitment है आप किसी bureaucracy को आपने जोइन कर ली है, ये भी क्या है? system की recruitment है आप कही election contest कर रहे हो, ये भी system की recruitment है आप किसी protest group में, किसी interest group का हिसा बने हुए किसी और student politics का हिसा है, chamber of commerce का हिसा है, trade union का हिसा है ये भी क्या है? ये आपकी political recruitment है और अच्छा निजाम वो है जो collective society में से हर तबके को recruit करता है यानि कि उसमें gender की कोई वो नहीं है, class, कोई ethnicity यानि कि society के जितने भी segments हैं, वो सारे के सारे, कहीं न कहीं अपने उस structure के अंदर क्या कर रहे होतें? जी, वो क्या कर रहे होतें? वो कहीं न कहीं अपने आपको उसके अंदर expression जो है, वो क्या करवाना चाहरे होतें? expression अपना कराना है, तो वो expression जो है, वो कब होगा? जब आपको कहीं न कहीं political representation का मौका मिलेगा, तो political representation कब होगी? जब आपको किसी political activity का हिस्सा बनाया जाए, तो political activity का हिस्सा बनाने के लिए, जो term use हो रही है, वो है political recruitment. तो ये कोई भी दुनिया का सियासी जो system है, political system है, वो अपने जो लोग है, उनके साथ functionally, again हम पढ़ क्या रहे है? structural functionalism. तो system क्या कर रहे है? एक structure है, जो के मौझूद ही किसली है, क्योंकि it has to perform some functions. Out of those functions related to adaptation, we are done with political socialization and political recruitment. क्योंकि बात? अब आएंगे जिस सबसे important बताईएगा जी, conversion के इतबार से, कौन-कौन से? जी, conversion के इतबार से, का लिखवाए थे यार, तो क्या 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 शामिल है input में और क्या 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 शामिल है output में? अपर में बताईएगा, जी, अपर्चार से? अपर्चशी कल्ड़ेछां यार लाण खेज बिखवाए जी, इतबार से? communication ठीक है और output में क्या है जी जी legislation जी legislation या rule making rule application और rule adjudication जी जी बिल्कुल ठीक हो गया अब आते हैं बड़ा एक दिल्चस्प सी सूर्तियाल होती है again you are part of the society society में आप रहे क्यों रहे थे क्योंकि society ने आपको एक लालश दिया था कि society क्या करेगी collective management करेगी क्या करेगी कुछ collective services प्रोवाइड करेगी जैसे आप किसी रहाईशी कालूनी में रहते हैं तो वो आपको कहते हैं जी के ये कालूनी जो है ये अपनी गैस खुद पैदा करती है ये बिजली खुद पैदा करती है पानी यहाँ पे जराब हम self sufficient है ठीक है roads अपने है यानि के security हमारी अपनी है यानि के इनसानी जिन्दगी को गुजारने के लिए जितनी भी बुनियादी क्या है requirements है वो सारी requirements जिस तरह उस housing कालूनी में पैदा होती है या मैं अक्सर अपने lectures में example देता हो तो Olympic stadium की कि society क्या है उस Olympic stadium की तरह है जो इतना diverse है इतना बड़ा है कि उसके अंदर 1000 किसम की games क्या हो सकती है arrange हो सकती है यानि कि उसके अंदर purpose build जो है वो ऐसे structures बनाएंगे है सब कुछ उसको इस तरह से design किया गया है कि उसके अंदर बहुत ज्यादा लोग बहुत ज्यादा activities में एक ही वक्त पर क्या हो सकते मुलवस हो सकते या वो सारी activities को perform कर सकते society भी क्या है इनसानों की needs की हमारे resources की मौशरे के अंदर होने वाली जितनी भी production है उसकी जितनी भी services हैं उनकी तो जब आपने society में रहना है तो of course issues भी है तो इन सारी चीजों की जरूरतों की हमारे वसाइल की हमारी पैदावार की हमारे जितने भी issues है human beings है लोग है इन सब की इस तमाई जो management है उसका नाम क्या है उसका नाम है मौशरा जी जी उसका नाम क्या है society तो जब आप society में रहते हो तो आपको रोज आप सारे लोग society में रहते हैं आपको पता है हमारे issues जूड जाते हैं बाद उकार sanitation के साथ education के साथ कभी हमारे issues होते हैं crime के related कभी security के related जी उसके बाद कुछ issues हमारे होते हैं commerce के related कुछ issues होते हैं जी law and order के related justice के related jobs के related आजकल पैट्रोल ये overall हम economy की बात कर लेते हैं अब ये जितने भी issues हैं ना जी ये जितने भी issues है अब अगेन मैं बार बार कहूंगा कि ये question इनको हमारे हम student समझते हैं कि ये खुश question है ये जी इनमें तो पता नहीं क्या लिखने हैं देखें कितने practical questions है कोई भी इनमें खुश question नहीं है आपने जब वहाँ इन चीजों को explain करना है तो आपने जो examples लेनी है आपने जो diagram बनानी है वो बिल्कुल आपने इसी तरह बनानी है हमने society उसके साथ needs को link किया उसके बाद society के issues हैं अब इन issues को अब इन issues को ज़रा गोर से सुनिएगा ये कौन से है functions conversion functions conversion किस चीज़ की है conversion है कि मौशरे में मवजूद लोगों के जो मसाइल है उनके जो issues हैं उनकी जो अवाज है उनकी जो sentiments हैं उनके जो emotions हैं उनकी जो wishes हैं उनके जो issues है वो किस तरीके से protect नहीं करना वो तो बाद की बात है नहा जाए कि वो आपस में ऐसे जूड जाए क्या करजिए जूड जाए कटे हो जाए यानि कि पूरी सुसाइटी उन पर क्या होती रहे मतफिक होती रहे yan वो एशूज किसकी हो जाएँ पूरी उनको प्रआपरली हम कम्मीनिकेट कर सके तो वो communication जो है उनका जो expression है वो किस तरीके से होगा वो तीन functions परफॉर्म करेगा कोई भी political system दुनिया का तो वो सारी चीजें हमा ये सारा हमारा मसला जो हो किसे हाल हो जाएगा इन तीन functions है पहला है जी interest articulation, interest aggregation और number three political communication अब ये interest articulation, interest aggregation या political communication ये किसके तरू पॉसिबल हो सकती है ठीक है तो ये जनाम एक उसने क्या नाम है आपका alignment है उसने आपके जो interest groups हैं कौन से? interest groups हैं उनको primarily उनकी responsibility बनाई है या उनके जिमेंगे या वो same functions है, structures हैं जो क्या करते हैं? जो YLR role perform करते हैं, interest groups जी, तो ये interest groups जो हैं, ये क्या करते हैं, ये society के मुखतलिफ हिस्सों की, मुखतलिफ issues की नुमाइंदगी होती है Chamber of Commerce है, Trade Union है, ठीक, जी? जी, मीडिया है, Civil Society है, ठीक है? उसके बाद आपका जनाम ये जो है Traders, Trade Union है, Bazar Association है, आपके Lawyers की कोई conventions हैं, तो ये सारे आपके क्या हैं? ये interest groups हैं, ठीक है? Women Protection Societies हैं, ये interest groups हैं, ये interest groups का क्या काम है? कि ये मौशरे के अंदर मौजूद जो strains हैं, जो fault lines हैं, जो crimes हैं, जो issues हैं, जो लोगों के मफदात हैं, ये उनको क्या करते हैं? ये उनको shape करते हैं, ये उनको voice from करते हैं, ये उनको एक framework देते हैं, ये उनको shape देते हैं, durch его articulation, ये उनको क्या करते हैं? articulate करते हैं, ये उनको shape करते हैं, ये उनको impact करते हैं, उनको further जो है, वो कह करते हैं, उनको पूरी की पूरी जो है, उनकी outlook जो है, उसको बनाते हैं, उनकी anatomy create करते हैं, लोगों को अवाज देते हैं, लोगों का expression कराते हैं, तो जो interest groups हैं, वो basically primarily क्या हैं, वो इन सारी जो हमारी activities पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो इसके साथ रिडेटिड हैं सोसाइटी में अगर चल रहा है जी कि क्राइम बहुत बढ़ गया है तो पॉलिटिकल पार्टी उस पबलिक अपीनियन को उस पबलिक सेंटिमेंट को क्या करेंगी सुनेगी और उस बन्याद पर अपना कोई ना को कान्फरंस करके कभी कोई कभी कोई कभी कोई कोई लॉंग मार्च करके कभी किस उसके उपर कोई और सिंबॉलिक प्रिटेस्ट करके किसी ने किसी हवाले से वो क्या करेंगे वो जो सारा ये हमारा किसी सिस्टम से हमारी जो रिक्वार्मेंट है कि वो क्या करें मुतारिफ कर अब ये है इन्पुट इसको आपने क्या करना है यहां तक अगर तो कोई political system रहे तो उसका कोई फाइदा नहीं उसकी वज़ा है कि जो यहां से चलता रहा है वो basicly क्यों चलता रहा है उसका फाइदा क्या है उसका फाइदा करें उसकी conversion करें जो public की आवाज है जो public sentiment है उसको क्या करें convert करें into something what we may call the output end क्या है product क्या है आपने end पे हासिल क्या किया जी मैं अभी उसके उपर उसकी उसको हम case study के तोर पर लेंगे ठीक है जी तो ये क्या हो गया अब आपने political system से पूछा उसने का जी मैं तीन function perform कर रहा हूँ कौन कौन सा जी rule making का rule application का और number three rule adjudication का तो हम structural functionalism पढ़ रहे हैं तो कोई भी जो function है वो तब ही perform हो सकता है जब उसके parallel क्या है एक structure exist करता है तो rule making एक function है इसको perform करने के लिए relevant structure कौन सा है modern world में आप रहते हैं बताएं rule making कौन करता है rule making parliament करती है legislature करता है जो आपकी law making body है वो करती है तो वो एक ऐसा अधारा है जो आपके लिए yellow function perform करता है number two पे rule application एक function है तो इस function के लिए functional structure क्या है executive कौने जी executive दुनिया में आप कहीं भी जाएंगे तो executive का काम क्या है law and order को maintain रखना constitution को implement करना law को implement करना और उसके बाद adjudication है तो इसके लिए आप दुनिया में कहीं भी जाएंगे तो आपको institution of judiciary जो है वो नजर आएगा और वो क्या कर रहा होगा वो लोगों के जो आवास से बनाएगे कवानीन है उनमें अगर कोई तबदीली करनी है उनके अंदर कोई अगर अपना जो है उनकी उपर कोई तशरी करनी है उनकी कोई interpretation करनी है तो यो सारी चीज़ें जो है वो basically फिर आपको कहां से मिलेंगी उस सारी के सारी चीज़ें आपको तब मिलेंगी जब कोई भी दुनिया का पॉलिटिकल सिस्टम अपने आउटपुट जो फंक्शन्स हैं उनको क्या कर रहोगा परफॉर्म कर रहोगा अच्छा इसमें ना अभी एक पेज ले ले एक केस्टेडी बनाएं जड़ा यह आपने वहाँ पे डिवेलप करनी है जी जी हम एक्जेंपल ले रहे हैं जी फैमिनिस्ट या जेंडर्ड जो हमारा डिस्कोर्स है वहाँ से ठीक है फॉर एक्जेंपल फॉर एक्जेंपल सुसाइटी के अंदर जो है वो कोई रेप या कुछ चाइल्ड ब्यूज इसमें हमने केस टड़ी लेनी है जैनब इंसिडेंट जो हुआ कसूर के अंदर उसको हम बतौरे प्रैक्टिकल जो है वो क्या लेंगे जी केस टड़ी लेंगे जी इस चीज़ के ऊपर पब्लिक रियक्शन आता है इस इशू को स्लोली एंड ग्रैजूली टेक अप किया जाता है डिफरेंट सेगमेंट्स की तरफ से मीडिया सिवल सुसाइटी पॉलिटिकल पाइटी जी एंजियोज वगारा ठीक है जी ये डिसकस होता है तो इसके उपर स्लोली एंड ग्रैजूली एक वाइडर पब्लिक उपीनियन वाइडर पब्लिक उपीनियन कंसेंसिस वो डिवेलप होता है वो डिवेलप होने के बाद ये मैटर जो है ये कहां पर जाता है ये पार्लिमेंट में जाता है पार्लिमेंट जो है वो इसके उपर डिबेट्स discussion, interest articulation सारी चीज़ें करवाती और उसके बाद finally एक law उसका नाम था जी Zainab Alert Bill जी तो ये जो function है ये किसी भी system का क्या है output function है rule making का इसमें आप एक और भी बड़ी जबरदस example है जो जिन बचों का gender studies है या जो बड़े अराम से example ले सकते है American women का जो right to vote है ठीक है? वो भी इसी तरह शुरू में conventions हो रहे है ठीक है? debates हो रही है protest हो रहे है, writing हो रहे है ठीक है? dialogue हो रहे है और करते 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 तो 1920 के अंदर 19th amendment वो प्रिपोज पास हुई in the US constitution जहां पर खवातीन जो है उनको right to vote मिल गया वो छोड़ दें आप फिलार ये लिखनें वो फिर gender में कर लेंगे डान हो गए जी ये जुरूरी नहीं है ये मैंने सिर्फ आपको वो बच्चे बाजगत कह रहे है तो ने सर आप बताएं actually वे करके दे दे तो this is how paper में आप जो है वो as a case study किसी चीज़ को incorporate और जुरूर करें इस तरह के सवालों में काफी आपको beneficial हो जाता है मामला एडवर्ड शिल्स जी एडवर्ड शिल्स अब कहते हैं कि दुनिया के हमने सारे सिस्टम्स को उनके structures को functions को अब study कर लिया है उनके input output functions देख लिए अब दुनिया के जितने भी फॉंक्शन पॉलिटिकल सिस्टम्स हैं उनको उनके functions and structures की बन्याद पर हम उनकी क्या कर सकते हैं division कर सकते हैं category बना सकते हैं अब अगेन ये आप इस दफ़ा चुके ये question आने के chances 99% है क्योंके PMS में trend follow होता है एक साल almond एक साल के नाम है एक साल almond एक साल eastern तो इसमें एक अच्छी creative चीज़ ये भी हो सकती है कि इन लोगों ने जो segregation की है जो division की है हम चुके political science के student है already ही और topic भी उसी के related है तो हम दुनिया के जितने भी सियासी निजाम है हमारे पास chance है कि हम उनको यहाँ पर discuss कर सकते हैं और मेरा मशवरा एक और है कि थोड़ा सा मैं difficult मशवरा दे रहा हूँ कि आप world map बनाएं वहाँ पर paper में और region wise कौन सा? region wise आपने सियासी निजाम जो है उनको discuss करना है जो इसने यहाँ पर division देनी है ना सिर्फ हमने heading लिखनी है आप heading को convert कर दें किसमें? map के अंदर convert कर दें ताके थोड़ा सा बात भी आप वो कर लो और क्या हो जाए? थोड़ा थोड़ी presentation जो है वो भी आपकी अच्छी हो जाए सबसे पहली category जो इन्होंने बनाई है वो है जी pure democracy जी political system की एक category कौन सी है जी? pure democracy यहां पर वो कहता है कि जी यहां पर वो कहता है कि comparatively individual freedom है number one number two जो आपके state institutions है या structure functions है जैसे executive legislature judiciary ये relatively free है ये freely input देते है freely output देते है जी number two जी ट्यूलियर डिमॉक्रिसी ट्यूलियर डिमॉक्रिसी symbolic hybrid जी symbolic डिमॉक्रिसी अब जो उपर वाला है उसमें आप किन की एक्जाम्पल देंगे? pure democracy में? इसका मेरे से भी ज्यादा अच्छा ज्वाब आपको democracy index पे मिल जाएगा जिन country's के पहले 5 country's का top होगा जिनका score 10 में से 9.8 है 9.7 है उन country's को आपने 3-3 country's की example ले लें काफी और उनको मैप के उपर क्या कर दें? ड्राउ कर दें अब ये country's आपको का मिलने है यॉरप में ये country's आपको का मिलने है यॉरप में तो जब आपने world map बनाया होगा तो आप यॉरप में जाओगे वहाँ पर उन तीन मुलकों के नाम लिखे और उनके साथ उनको बाहर निकाल के ऐरोप तो खसूसियात लिख दे कि इंडिविजूल फ्रीडम है, state institutions comparatively क्या है free है और अपना freely input और output functions क्या करते है perform करते है, अल्ला अल्ला और खायर साथ जी, zenab alert भी लिखा हुआ है, जी, नमबर टू जी ठीक है, जी, इसमें क्या है, level playing फिर्ड नहीं होती elite जो है, उसका, वो capture करती है power को और, नमबर त्री, legislature और executive इन दोनों को compromise कहलो, आप influence कहलो जैसे पाकिस्तान की अगर हम example की बात करते है तो हमारे हाँ, कहने को, हमारे जो structures हैं, वो कहने को जुमूरी structures हैं, लेकिन when it comes to their functioning तो हमें पता है, कि वो कहीं न कहीं, कभी military की intervention को, कभी judiciary को, या कभी किसी न किसी सियासी जमात के दबाओं में, हमारे एदारे जो हैं, वो अजादाना काम नहीं कर पाते हैं, जी नमबर त्री लिखें जी, जी नमबर त्री जी, modernizing oligarchy, जी इसमें कहा है, कि जितनी भी non-democratic forces हैं, उनका रोल ज्यादा होता है, जैसे bureaucracy है, जैसे military है, मसलिए इसमें आप example लिख सकते हैं, पाकिस्तान के अंदर 1947 से लेके 1956 तक, बड़ी classical case study बना सकते हैं, 1947 से लेके 1956 तक, नमबर फोर, totalitarian oligarchies, totalitarian oligarchies, जी, इसमें जो हमारा आज का रुशिया है, और former USSR है, ठीक है, ये बड़ी जबरदस एक्जेंपल आपकी आ सकती है, जी, उसके बाद traditional oligarchies, जी, जैसे आपके dynastic, hereditary, जी, जी, तो ये जितने भी हमारे middle eastern countries है, जहां पर मुनार्कies हैं, ठीक है, उन सब को हम यहां पर, नीचे, नमबर फाइव पर, traditional जो हमारी oligarchies या मुनार्कies हैं, उनके अंदर ले सकते हैं, यहां पर भी जो power होती है, वो किसी एक खांदान के पास होती है, एक दो, जी, लेकिन वो constitutional मुनार्कies हैं, वो constitutional मुनार्कies हैं, बिल्कुल उनको भी आप ले सकते हैं, clear होगे, तो जब आपने functions की बन्याद पर दुनिया के मुख्तलिफ निजामों को किया, तो इन लोगों ने, adversialis ने, पांच बड़े political structures आपको दे दिये, कि कम असकम ये वो systems हैं, ये वो structures हैं, जो दुनिया में क्या हैं, exist करते हैं, डन होगे, चले, ले जी, अब हम आएंगे, सबसे पहले, अब मैं मार्क्स जो है, वो थोड़ा सा आपको डिसकस करूँगा, और उसके बाद हमने आना है, लेनिन पे, और उसके बाद आना है जी, हमने, माओ पे, माईज, तो जी, अच्छा जी, एक मैंने कल प्रामिस किया था कि हम जो सिस्टम पढ़ रहें न, इसका, क्या नाम है, आल्मेंट का, इसको हम पाक फेर्स पे अप्लाई करेंगे, कल बात हुई थी हमारी, ले जी जी जरा एक सेकंड दे दे दें, बस फिर नमाज की ब्रेक, पता नहीं, अभी नमाज का टाइम है अभी, अच्छा चले, फिर जो भी करने हैं, फांच्मिन की ब्रेक कर लेंगे, ठीक है, अब ये क्या सीन है जी, ये सीन ये है, कि जितने भी उसने फंक्शन्स बताई हैं, किसी भी पॉलिटिकल सिस्टम ने जो प्रफॉर्म करने हैं, अगर आप गोर से देखी, तो वो सारे सिस्टम्स को अगर हम एक तर्तीब में लिखे न, तो वो सिस्टम्स क्या बनते हैं, कि स्टेट का काम है, टेक्स, कलेक्शन कर करना, जी, लाँ एन, और्डर प्रवाइड करना, और, वो पांच सिस्टम्स कौन कौन से हैं, जी, रिस्पॉन्स, रिस्पॉन्सिव होना, लोगों की जो नीड्स हैं, अपने शेहरियों की सोशलाइजेशन कराना, अट्जूडिकेशन करना, लेजिसलेशन करना, ये मेजर फंक्शन्स हैं, आपने बड़ा सिंपली पाकिस्तान के उपर जब बात करनी होगे पाकिस्तान के इशूस क्या है, तो उसका बेहतरीन हल ये हैं, कि आप ये सारे जो फंक्शन्स किसी भी पॉलिटिकल सिस्टम को क्या करने चाहिए, परफॉर्म करने चाहिए, अब आप ले क्या करने हैं, आप ने 70 एयर्स आफ पाकिस्तान को लेना हैं, और आपने इन में से हर एक को जो हिस्टरी है सतर साल की उसके तनाजर में देखने है कि क्या पाकिस्तान का पॉलिटिकल सिस्टम जो है वो अपने डेजिगनेटिड फंक्शन्स परफॉर्म कर रहा है या नहीं कर रहा है आप सिर्फ इसके उपर आजएं बाइस करोड के मुल्क मे का नहीं कर सकी है तकरीबर टू मिलियन लोग बीस लाक से भी कम लोग उनको आज तक हमारी स्केट का कर सकी है टेक्स नेट में ला सकी है एगनरी कल्चर के उपле direct text आजद तक नहीं लग सका ठीक है और उसके बाद आपकी जो वाइडर एकॉनमी है जो वाइडर से लोगों कि वो उस tax collection के bubble से क्या है आउट है direct taxation ना होने के बराबर है तो आज हमारे जो financial crisis हैं पाकिस्तान को जो financial crisis है उसमें बहुत बड़ी वज़ा यह है कि हमारी जो स्टेट है या हमारा जो पॉलिटिकल सिस्टम है वो ऐसे स्ट्रुक्चर्ज नहीं डिवैलप कर सका जिसके थूँ वो अपना डेजिगनेटिड फॉंक्शन क्या है प्रॉपरली परफॉर्म कर सकी क्लेर हो रही पास इसी तरह आप वन बे वन इन में से एक एक को लेंगे और उसके अंदर पांच-पांच हैडिंग भी डिसकस हो सकती है मसलों लॉइन ओर्डर है ठीक है तो आप इंडिया के साथ जो आप मारे रिलेशन्स हैं उनको भी डिसकस कर सकते हैं आप war on terror को भी discuss कर सकते हैं आप terrorism को भी discuss कर सकते हैं आप जो crimes हैं उनको भी discuss कर सकते हैं जी ये बिल्कल बिल्कुल बिल्कुल आप इन सब को थोड़ा सा अगर जोड़ेंगे तो ये पूरे का पूरा आपका 20 लड़ा का question है वो बन सकते हैं वो इसलिए मैं कहा रहा हूँ कि ज्यादा तर बचे जो है आज कल जो पाफ इदर PMS में चल रहा होता है आप पूछेंगे ना पाकिसनन के issues के तो majority बचे है कि जैसा जवाब जो है वो लिख रहे होते हैं तो मैंने का चले जी अब्दुलमनान वेरी अपना दील मंजूर वेरी गुड वो कह रहे हैं जी कि structural deformity is the cause of functional deformity क्या बात है जनाम यह जो quotation हो गई है अदील मंजूर खैर तो है आज मौसम लगता है कोई अच्छा है है तो यह लिख लिए आप लोग भी जी कि structural deformity is the cause of functional deformity और आपको पता है अगर कोई शहरी जो है उनको अपनी political system से तहफुजात हो यानि कि वो सही तरह fulfill ना हो रहा हो तो उसके मकाबले में फिर क्या होता है लोग protest भी करते हैं लोगों के अंदर एक dis association आ जाती है system के against एनिमाय आती है एक hatred आती है जैसे आज कल पाकिस्तान में आप देखेंगे ना politics से थोड़ी सी नफरत जो है वो बढ़ रही है politician से जो नफरत है वो बढ़ रही है overall और जितनी भी ये आ रही है आपकी ये पैट्रोल के हवाले से जो भी हो रहा है लोगों के अंदर overall एक psychological इसकी repercussions बहुत ज़्यदा आ रही है कि जी महंगाई बढ़ गी है ठीक है और और बहुत सारा चीज़ें जो हो रही है जी structural deformity is the cause of functional deformity of the political system of Pakistan डन हो गया जी चलें जी तो दो मिनट हम break कर लेते हैं break के बाद जो है वो हमने लैन जो है उसको start करना जी online वाले बचे डन हो गया सिर्फ दो मिनट जो है वो हम break करेंगे break के बाद फिर हम लैन स्टार्ट करने और अगर possible है तो आप अगर marks जो है वो उसको repeat कर सकते हैं तो कर लें ठीक है जो बचे marks को पढ़ सकते हैं repeat कर सकते हैं थोड़ी जहमत कर सकते हैं वो कर लें ठीक है thank you अच्छा जी सबसे पहले हम बात करेंगे जी हम marks के उपर एक चीज़ याद रखने हैं कि ये तीनों जो फिलॉसर्स हैं ये अगर आप इनको एकठे थोड़ा सा एक एक अप्रोच करेंगे तो ये आपके लिए थोड़े एजी हो जाएंगे ठीक है क्योंके अगर आपको marks न लेनन नहीं आएगा और लेनन नहीं आता तो माओ नहीं आएगा ठीक है अब इनके अंदर कुछ बहुत इजी चीज़ें अंडेस्टैंडेबल चीज़ें जी सबसे पहली बात मार्क्स को आप लोगों ने पड़ा हुआ है सबसे पहली बात historical materialism जी historical materialism the history of mankind is the history of matter यानि के जो economic या production oriented production related जो व्यू है मार्क्स का वो है history अब ये point इतना simple नहीं है कि हम ये बात कर दें कि history of mankind is the history of matter अब यहां पर एक चीज़ का हमने ख्याल रखना है कि जो इनसान की तारीख है वो कभी कहा जाता है कि वो ideas की तारीख है कभी कहा जाता है कि वो warriors की तारीख है कभी कहा जाता है कि वो religions की history है तो मार्क्स के करीब जो history है basically वो जो आपके relations of production है relations of productions और आपके जो mode of productions है basically ये engines of civilization है driving जी driving forces of human life है driving forces of human civilization है clear होगी बाद production, mode of production और relations of production और यहां से दूसरा concept हमें पता होना चाहिए वो है dialectical materialism तो ये जी history अभी हमने कहा कि history किसकी है relations of production की, mode of production की तो ये जो relations of production है और mode of production है इनकी जो movement है वो movement जो है वो किस angle में है वो contradiction में है मैं बहुत ज़्यादा detail में नहीं जा रहा क्योंकि हमने eventually आना है किसके उपर लैनिन के उपर तो सिर्फ मैं revenge करार हूँ ताके आपको थोड़ा आजे जेन में कि जी अच्छा मार्क्स के बारे में हमें ये बाते पता है तो आगे चलती काम चले है तो history क्या है जी contradictions contradictions किसकी मार्क्स के angle में आपको पता है के capitalist class वर्सस लेबर क्लास ठीक है slaves वर्सस मास्टर्स ठीक है peasants वर्सस फ्यूड्स या feudal lords तो ये इनसान की तारीख basically economic relations की और ये economic relations क्या है inherently क्या है contradictory हर चीज का तज़ाद उस चीज़ के अंदर मुझूद है ठीक है ना reality क्या है unity of opposites unity of opposites जिस तरह हमारे अंदर नेकी और बदी है अच्छाई और बुराई है दिन और रात है ठीक है तो ये इसी तरह से morality है versus a morality है तो human life जो है वो basically is composed of different contradictions तो ये contradictions जो है ये basically किस सूरत में मार्क्स हमें बताता है dialectical materialism उसके बाद number three मार्क्स कहता है कि ये जो dialectical materialism है इसकी जो modern form है वो कौन सी है वो है capitalism versus या capitalist class versus labor class capitalist class versus labor class या क्लास struggle class struggle तो वो कह रहा है कि ये जो class struggle है ये क्या करेगी ये continue रहेगी और number four जो views आपको पता होने चाहिए वो है capitalism के मार्क्स कहता था कि जितनी highly industrialized countries है और उस टाइम उसका highly industrialized countries से मुराद जर्मनी और England तो जर्मनी और England में उसका ये ख्याल था कि जैसे जैसे industrialization बढ़ेगी जो capitalism है इसके अंदर की अपनी जो inherent क्या है contradictions है inherent contradictions ये क्या करेंगी ये inherent contradictions जो have nots है यानि के कौन labor class उनके अंदर क्या करेगी एक class consciousness class consciousness उसको spontaneously कैसे spontaneously उसको create करेगी और जितनी industrialization बढ़ती जाएगी उतनी exploitation क्या होगी बढ़ती जाएगी जितनी exploitation बढ़ेगी उतनी ही जल्दी वो कहता है कि जो आपकी labor class है वो अपनी consciousness के उस इतबार पर आ जाएगी के जहां पर वो लोग क्या करेंगे वो लोग revolution लेके आएगी revolution और उस revolution के नतीजे में क्या होगा एक class less revolution of the proletariat revolution of the labor class वो क्या हो जाएगा establish हो जाएगा और end के उपर एक ideal society जिसकी बुनियाद किसके उपर है universal justice के उपर equality के उपर no power relations उनके उपर लेकिन वो ideal society वो ideal state का खाका क्या होगा वो कैसी होगी क्या होगा इसके बारे मारक्स ने कोई बात नहीं की है लेकिन उसने ये बात जरूर की है कि ये जो dialectical materialism है ये move करते करते अपनी final stage भी achieve करेगा और वो final stage क्या होगी जहां पर revolution of the जो proletariat है वो आ जाएगा इन शॉर्ट एक class less society क्या होजेगी establish होजेगी क्योंके जो workers होंगे वो तो इनकलाब लेंगे जब वो इनकलाब लेंगे वो state power के उपर क्या कर लेंगे कबजा कर लेंगे जब वो state power के उपर कबजा करेंगे तो फिर जो बार्जुआ क्लास है उनकी बनाईों इन शूल्ट उसको वो क्या कर देंगे abolish कर देंगे और उसके पाद उसके उपर जो नई state construct करेंगे वो state किसकी होगी वो strelitarian state होगी वो state of the labor होगी state of the workers होगी जी वो state of the workers होगी तो जब वो state of the workers होगी तो इसका मतलब है कि वहाँ पर जो mode of production है वो socialized हो जाएगा that is why जो marks है उसकी end पर जो scheme है वो क्या है कि एक socialist एक communist जो living standard है एक living order है social order है वो क्या कर लिया जाएए वो create कर लिया जाए कलेर होगी बार अब आते हैं लैनन के उपर जब भी marks के लैनन के उपर question आएगा आपने सबसे पहले marks के ये जो ideas है इनको brief form में मैं फिर कहा हूँ किस form में brief form में आपने वहाँ पहले देना है बिलकुल confident होगी वो अभी आपको पता लाग जेगा क्यों देना है क्योंकि यही जो discussion है इसको बड़ी हद तक आगे लेके क्या है लैनन बड़ी हद तक वो जो है इसके अंदर उसने चीज़ें एड़ की है और अपनी original contributions वे उनको incorporate की है ठीक है लैनन और मार्क्स में अगर similarities की बात करें लैनन में और मार्क्स में similarities की बात करें तो सबसे पहली चीज़ यह है कि लैनन agree करता है मार्क्स से किस बात के उपर कि जो history है human history वो किस की history है वो बिलकुल mode of production की और relations of production की history नमबर टू वो मार्क्स को कि जो scientific socialism है यानि कि scientific interpretation of history है उस से बिलकुल agree करता है कि yes history is scientific और ये eventually किस की तरफ move कर रही है scientific socialism की तरह फिर वो मार्क्स से agree करता है कि बिलकुल सही बात है कि there is class struggle जो के क्या करती है exist करती है नमबर फूर वो मार्क्स से agree करता है कि बिलकुल there will be a revolution लेकिन वो इफिलाफ भी करेगा भी कि कैसे revolution आएगा उसमें कौन किसका क्या role होगा वो सारी बाते वो अलएगा अभी मैं कोशिश कर रहा हूँ जो similar और पांचवी चीज़ यह है कि by the end of the day जो लेनन है और जो मार्क्स है इवन माओ यह सारे लोगों का ideal क्या है कि end के उपर socialist communist एक ऐसी society एक ऐसा social political order बनाया जाए जिसके अंदर क्या हो जिसके अंदर जो लोगों के दरमयान relationship है state के और लोगों के दरमयान जो relationship है वो क्या हो वो equality की बनियाद पर हो वो किसकी बनियाद पर हो equality की बनियाद पर हो किसकी बनियाद पर हो जी equality की बनियाद समझ आगी बात तो अब आपने यहाँ पर लैनन और मार्क्स को कठे करके क्या कर लिया ब्रिज बना दी पहले आपने सिर्फ मार्क्स को लिखा फिर आपने लैनन और मार्क्स को आपने आगे थोड़ी सी जगा देनी है और उसके आगे फिर हम आगे बात भी चलाते हैं जी सबसे पहली चीज लेनन के बारे में वो याद रख ले वो कहता है कि हमें ना सबसे पहले जो हियूमन बिंग है इसके तशरी करनी पड़ेगी हियूमन बिंग की कि क्या हियूमन बिंग जो है ये एक आबजेक्ट है नमबर टू या ये एक सबजेक्ट है ये बड़ी दिल्चस्प बात है कि हियूमन बिंग क्या है ये एक सबजेक्ट है या एक आबजेक्ट है जब हम ये कहते है कि ये एक आबजेक्ट है ये क्या है आबजेक्ट है इसका मतलब है कि इसकी जिन्दगी में होने वाली जितनी भी चेंजिंग्स है वो इस इनसान के उपर क्या की जाएंगी इंप्लिमेंट की जाएंगी यानि कि ये अपनी जात को मोल्ड करेगा सिस्टम के मताबिक तो यहां से मुराद है कि जब हम इनसान को ऐस आपजेक्ट देखते हैं तो इसका मतलब है कि इनसान प्राइमेरिली बाई नेचर क्या है रिफॉमिस्ट है क्या है? रिफॉर्मिस्ट है तो फिर आपको समझ आ रही कि जो रिफॉर्मिस्ट होता है वो कभी भी इनकलाब की बात नहीं करता वो slow and gradual change को तस्लीम करने बाला होता है लेकिन वो कहता है कि जब आपको as a subject entertain किया जाएगा तो इसका मतलब है कि आप primary agent है active agent है in the evolution of movement of human history इसका मतलब है कि आप के पास ये right है कि आप क्या कर सकते हो आप political order को state power को तबदील कर सकते हो capture कर सकते हो through revolution तो इसी लिए फिर revolutionist तो जो लेनन है he himself is revolutionist his understanding of human beings is revolutionist his method is revolutionary his mean is revolution his conclusion is revolution समझारी बात कि वो इनसान को एक active agent के तोर पर ले रहे एक passive जो obedience है वो उसकी तरफ नहीं भी लेके जा रहा ले रोगी बात दूसरी बात दूसरी बात ये कहता है ये हैगल और मार्क्स इन दोनों से agree करता है किस चीज़ को लेके base and super structure को लेगे किसको जी base याद है मार्क्स की तहरी base and super structure base and super structure लेकिन आपको पता है मार्क्स हेगल से ही agree नहीं करता कि ये जो dialectical movement है ये ideas की नहीं है ये matter की है ये जो लेनन है ये आके थोड़ा सा मार्क्स से भी इखतलाफ करता है किस चीज़ को लेके base है बेस क्या है economy अब ये गोर्ष से सुनिएगा base क्या है economy तो क्या कहता है जिस तरह की economy होगी उसके corresponding ली क्या होगे society डिवेलप होगी उसी तरह के ideas डिवेलप होगी उसी तरह की values डिवेलप होगी और उसी तरह का जो political culture है political structure है वो भी क्या होगा जो इस चीज़ को क्या कर रहोगा correspondent कर रहोगा तो ये उपर वाली जितनी भी चीज़े है ये क्या है super structure और economy क्या है base है हेगल जो लेनिन है उसका point of view पता क्या है उसका point of view है कि ऐसा नहीं है ऐसा नहीं है ये हमारी गलत फहमी है कि it is the economy which determines the वो reject नहीं कर रहा वो थोड़ा सा क्या कर रहे अखिलाफ कर रहे है अब इस अखिलाफ को समझने के लिए मैं आपसे एक example शेयर करूँगा वो कहता है कि जब आपको आदत पढ़ जाये न कौन से सिस्टम में रहने से capitalist economy में तो वो कहता है capitalist economy पता है क्या करती है आपको न एक चूरन देती है मसलिए वो कहती है आप सारे अजाद है वो कहती है आप सारे बराबर है वो कहती है आप सब के human rights है वो कहती है आपके पास equality of opportunities है इसका मतलब है economy को लोगों के जिन्दगी का हिस्सा बनाने के लिए लोगों को उसके आदत डालनी पड़ती है तो वो जो आदत है वो कहां से शेप होती है वो उन values से उन norms से उन social structure से political system से ताके वो बन्दा जो है उसको काबू रखा जा सके उस social order के लिए तो ये कहता है कि जो economy है जरूरी नहीं है कि हर दफ़ा economy ने इनको impact करने बलके ये जो values है ये जो norms हैं ये भी बन्दे का जो mental structure है या जो उसका economic living structure है उसको क्या कर रही होती है share कर रही होती है तो ये super structure का और base का क्या करवा रहे है आपस में एक dialect करवा एक relationship discuss कर रहे है कि super structure भी impact करता है किसको base को एक Russian को उठा के न आप अमेरिका में छोड़के आजएंगे ने तो वो alien होजएगा वो क्यों alien होजएगा क्योंकि वहां पर जो मौश का जरीया है उसके मताबिक उसका training ही नहीं हुई उसके ideas ही वो नहीं है तो यहां पर क्या होगा अगर आप एक American को रशिया छोड़के आएंगे वो भी alien field करेगा क्यों क्योंकि उसके super structure में और base में क्या है incompatibility है दोनों के अंदर क्या है incompatibility तो इस वज़ा से फिर जो Lenin है उसके करीब यह जो base और super structure है इसके mutual relationship को understand करना क्या है जुरूरी जी clear बात होगी जी number three जी number three उसके बाद अगली बात वो करेगा class struggle को लेट class struggle वो कहते हैं जी मार्क्स ने कहा था जी मार्क्स ने कहा था कि जो industrialized economies है for example Britons और Germans यहां पर इतनी ज्यादा exploitation हो जाएगी कि क्या होगा revolution of the proletariat working class वो आ जाएगा तो उसने का जी जो मैंने analysis किया है 18 और 19 वी सदी का तो यह तो क्या हो रहा है दुनिया में नया trend शुरू होगे और वो trend क्या है कि जो capitalism है वो इंक्रीज हो रही है working class इंक्रीज हो रही है working class की जो wages है वो इंक्रीज हो रही है कोई भी बड़ी इंकलाबी Marx की जो prediction थी ना कि वहां के जो बरकर्द हैं वो क्या करेंगे इनकलाब लेंगे उसमें कोई भी बड़ी revolutionry movement वो यहां पर नहीं आ सकी और नहीं कहीं पर कोई असार नजर आ रहे हैं कि जनाब यॉरप के अंदर जो है वो कहीं पर कोई classless जो society है वो क्या होगी वो इस्टाबलिश हो रही है वो क्या है वो इस्टाबलिश हो रही है तो ऐसी कोई भी सूरतियाल हमें यहां पर नज़र नहीं आ रही जी तो मार्क्स के उपर क्रिटिसिस्म किया बात की और अब उसने का के मार्क्स का असल में मसला पता किया है के मार्क्स ने एक फंडमेंटल गल्ती की है उसका ये ख्याल था के जितनी भी इंडस्ट्रियल एकॉनमी से यॉरप की वो क्लैप्स करेंगी कैपिटलिजम की वज़ा से लेकिन वो तो सर्वाइव कर गी है तो इसका मतलब है प्रॉब्लम कहां पर है उसने का के ये असल जो क्लास ट्रगल है न ये अगर मैं कंट्री की सेंस में बात करूँ तो यूँकर ये रशियन है तो ये बात को कहां लेके आ रहा है रशियन कॉंटेक्स के अंदर माक्स ने जर्मिनी और इंग्लेट उसको अपना रैफरेंस बताया था तो इसके करीब जो आपके थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज है लीस्ट इंडस्ट्रियल कंट्रीज है कौन से least industrial countries रश्या बहुत बाद में और बड़ी देर से industrial हुआ है least industrial countries होना तो शुरू हो गया था 19-20 सदी के end पे तो बहुत ज़्यादा industrialization हुई है लेकिन फिर भी इट वस तो इसका कहना था कि ये जो class less society की struggle है न ये जो capitalism का collapse है ये basically कहां पर होगा least industrialized countries में जी done होगे उसके बाद चौत्छी चीज़ वो कहता है कि ये जो class struggle है इसकी end पे revolution आना चाहिए था मार्क्स के करीब वो नहीं आया उसकी दो से तीन बड़ी reasons देता है और इसका बहुत बड़ा idea है उसको कहते हैं जी फाल्स क्लास कॉंशिस्नेस फाल्स क्लास कॉंशिस्नेस जी इसकी आप हम एग्जाम्पल लेंगे फाल्स क्लास कॉंशिस्नेस इसमें वो कहता है कि कैपिटलिजम ने क्या किया है किताबों के थ्रू लिट्रेशर के थ्रू अपने इंसेंटिव्स के थ्रू अपने पॉलिटिकल वैल्यूस के थ्रू या ने कि जितना भी सूपर स्ट्रुक्चर था उसका इस्तमाल करते हुए न लोगों को क्या कर दी है ब्रेनवाश कर दी है ब्रेनवाश करने से क्या मुराद है कि उनको अडिक्टिव ओफ टेपिटलिजम बना दिये अडिक्शन ओफ टेपिटलिजम अब अगर मैं लोगों को कहता हूँ न कि अपने आपको किस इतबार से देखो कि यार या तो तुम capitalist class से तालुक रखते हो और या तुम labor class से तालुक रखते हो तो लोग कहते हैं नहीं हम कौने हम employer है और imply है modern terms use करना शुरू कर दी न क्योंके जो class है वो तो base करती है force की बनियाद पर, coercion की बनियाद पर और जो employer और employee होता है वो coercion की बनियाद पर नहीं होता वो तो consent की बनियाद पर होता है तो इसलिए ये कह रहा है कि जो democracy है, liberalism है या capitalism है उसने लोगों को क्या किया है एक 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 नए धोका दिया है, कौन सा धोका? कि जणाब आप सारे लोग अब जो भी कर रहे हो न ये बेसिकरी consent based है अलाकि ये consent नहीं है, ये force है, आपको सिर्फ शेप ऐसे कर दिया गया है ठीक है? और जो salary है, वो भी आपको इतनी, वो कहता है salary अगर दूसरी बात यहां पर और add कर ले दूसरा factor, false consciousness का, high salary, वो कहता है ये आपको भूल जाएं, कि कभी आपकी salary बढ़नी है पता है कब बढ़ेगी? जब average profits बढ़ना शुरू हो जाएं, यानि कि अगर आपके मालक का, जो average profit है वो 4000 से 8000 हुआ है तो फिर जाके आपका जो एक रुपए है, वो सबार रुपए के अंदर क्या होगा? कनवर्ट होगा, यानि कि जो लेबर है, उसकी value, लेबर की जो value है, जो वो अपने मालक को कमा के दे रही है अगर वो बिचारा 1000 गुना काम करेगा, अच्छा, यानि कि ज्यादा पैसा कमा के देगा, फिर उसका 10%, 20% उसको salary increase की सुरत में, incentive की सुरत में उसको क्या होना है, मिलने मिलने क्लिर होगे जी, उसके बाद number 3, number 3 पे वो यह कहता है, कि यह जो एक term use होती है equality of opportunity, equality of opportunity, वो कहता है, यह fraud है, यह लोगों के अंदर false class consciousness create करने के लिए एक fraud है, ठीक है, मसलें वो कहता है, democracy कहती है, कि यार सारे अज़ाद है, और सारे बराबर है, ठीक है, अपना talent, अपने पैसे, घर से लेकर आईए, state का काम है, आपको equality of opportunity देना, सारे लोग दोड़ दोड़ेंगे, जो आगे निकल गया, वो आगे जाएगा, जो पीछे रहेगा, वो पीछे रहेगा, किसी को किसी पे कोई इतरास नहीं होगा, तो लेनन ने बड़ा एक simple और बड़ा brilliant question raise किया है, वो कहता है कि जब एक बच्चा zero साल कहना, उस से लेकर जब वो पच्ची साल तक होता है, तो जब ये पच्ची साल की उसकी जो nourishment है, वो ही unequal footing पे हुई है, health wise, education wise, ठीक है, resources wise, ठीक है, आउसके जितनी भी यनिके life की conditions है, वो कहता है, उसके अंदर तो क्या है, in equality है, तो उसके बाद ये जो equality of opportunity है, ये क्या है, ये एक दिवाने का खाब है, capitalist regime का propaganda है, ठीक है, और जो लोग है, उनको इनकुलाब से दूर करने की क्या है, कोशिश है, साजिश है, क्लेर होगी बाद, पांच्वी चीज़, जी, उसके बाद वो कहता है, कि capitalist class ने, लोगों के लिए एक नया drama create कर दिया, जिसको हम क्या कहते हैं, elections, जिसको आप, यूस्टू वे ना, popular sovereignty, vice of the people is the vice of God, क्यों जी, जो बचे, जुमूरियत और liberalism को भी साथ साथ माइंड में रख रहे हैं, उनको ज्यादा अच्छी समझ आ रही होगी, उधर क्या बात चल रही है, उधर बात चल रही हैं, क्या होते हैं, capitalism में या liberalism में, क्या जी, elections होते हैं, क्या जी, ये लोगों की हकोमत है, लोगों के लिए हकोमत है, यही बात होती है, वो कहते हैं, ये fraud है, असल में होता क्या है, ये elections के नतीजे में, जो state power है, उसके उपर एक tiny elite होती है, बिल्कुल minority, तो लेनन के करीब जो democracy है, वो is not rule of majority, it is basically rule of minority, minority elite, जी, बिल्कुल, जी, minority, elite, जी, number five, इदर बड़ा point में लेकर, उसके तरफ जाओंगा वापस, अब इदर आगँ, एक और concept है जी, मार्क्स का, आ सारी, लेनन का, trade unionism, trade unionism, ये हो गई elite class, ये हो गई आपकी प्रोलितेरियत या लोर क्लास, वो कहता है कि कैपिटलिस्ट एकॉनमी ने एक बड़ी गेम डाल दिये, उसने लेबर राइट्स के नाम पर, कौन से राइट्स पर? लेबर लाज, लेबर राइट्स, वेज राइट्स, उसके नाम पर, एक एदारा क्रियेट कर लिये है यहां पर, सेंटर में, जिसका नाम क्या है? trade union, सबसे ज्यादा तनकीद वो trade union के उपर करता है, सबसे ज्यादा तनकीद, कि ये इनकलाब के रस्ते में, सबसे बड़ी रुकावट कौन है? ये है, false class consciousness create करवाने में, ये पॉइंट इदर भी लिख लेज़ेगा, प्लीज, ये trade union बना, सिर्फ उसको ऐधा पॉइंट यहां पर लिख ले, वहां उसके उपर आपने पूरा paragraph लिखने है, ये उसके अं जी, अब वो कहता क्या है, कि ये लोग जो trade union बने हैं, इन्हों ने क्या किया है, इन्हों ने इनके साथ dialogue शुरू किये, communication शुरू किये, और इन्हों ने यहां से incentive लेने शुरू कर दी है, क्या लेने शुरू कर दी है? इन्सेंटिव, मिसाल के तोर पर आज मजदूरों ने हर्ताल की, आज मजदूरों ने हर्ताल की, और तन्खवाब 22,000 से 26,000 रुपे हो, तो ये कहता है, ये जो उपर 4,000 रुपेया trade union ने आपको दलवाया है ना, वो आपको क्या कहेंगे, कि हमने आपको आपका हक लेके दि आपने उनका जो पूरे का पूरा इंकलाब का रस्ता था, एक्स्पलाइटेशन जिस बुर्याद पर हो रही है, उसको आपने सिर्फ 4,000 रुपे की खातर क्या कर लिए, निगोशियेट कर लिए, और आपने वो इस सिलसला उसको क्या रहने दिए, काइम रहने दिए, उसको ये ट्रेड यूनियनिजम जो है, उसके सक्त खलाफ है, और उनको एंटी रेवलूशनी समझते है, और उनको समझते है कि ये जो है, इरिटेंट है, ठीक है, बहुत बड़ा ब्लॉकेड है, इन दे वे आफ रेवलूशन, डान होगी बाद, अच्छा जी, उसके बाद, एक और कॉनसेप्ट है इसका, ये बैसिकली ट्रेड यूनियनिजम के साथ ही जुड़ा हुए, इनका एक तबका बना था जी, एक स्कूल अफ थार्ट है, इनको हम कहते है रिवीजिनिस्ट्स, और इनका दूसरा नाम है एकॉनोमिस्ट्स, कौन हैं जी? इसमें अब लिकरीज़ेगा लेनन्स व्यूज ऑन रिवीजिनिस्ट्स और एनका एकॉनोमिस्ट्स, और इकॉनोमिस्ट्स, अच्छा, अब ना, वापस आज़े जरा लेनन्स के उपर, लेनन्स जो है न, वो उसकी एक बात जेन में रख लें, वो कहता है, विदधाउट र revolutionary theory there is no revolutionary struggle इसी वज़ा से हम लेनन को कहते हैं ये वो फिलोसफर है जिसने थेरी को और action को क्या किया है combine किया है सिर्फ ये नहीं है कि आपने daily basis के उपर equality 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 ये बोलने हैं आपने या आपने constitution के इंदर लिख के रख दिने या आपने उसके लिए कुछ नारे लगाने है को इनकलाब ले के आने है बलकि आपने क्या करने आपने जो theory design करनी है आप लिए उसको किस के अंदर convert करने action के अंदर convert करने समझारी बात की अब जरा गोर से सुनने माक्स इसकी जो political economy है कौन सी political economy उसको भी जरा गोर से सुनिएगा ultimately लेनन ने क्या हासिल करने मौशी इंकलाप कौन सा मौशी इंकलाप वो आएगा किस तरीके से state के उपर कबजा करने से यारि कि political mean से तो inherently if you are a follower of Lenin तो आप कभी भी economy और politics को isolation में नहीं देख सकते there is unity of there is unity of politics and economy जी without revolutionary theory there is no revolutionary struggle without revolutionary theory there is no revolutionary struggle तो ये लोग जो थे ना रिवियनिस्ट या एकॉनमिस्ट इन्होंने पता क्या कर लिया इन्होंने capitalism से इलहाग कर लिया कैसे हैं इन्होंने कहा कि हमें political rights नहीं चाहिए क्या हमें political rights नहीं चाहिए हमें सिर्फ economic rights चाहिए अब ये बड़ा फरक है कैसे फरक है कि एक बंदा सड़क के उपर प्रोटेस्ट करने सिर्फ इस वज़ा से आएगा कि वेज बढ़ा दो कवानीन बेतर कर दो चीज़ें खाने पीने की सस्थी कर दो अगर उनको ये का जाए कि जी आपके जो state power है उसमें भी आप हिसा मांगे आप हकूमत का भी हिसा बने तो वो अपने आपको उससे क्या कर लेते distant कर लेते तो इनको लेनन कहता है ये घड़दार है ये ideology of socialism ideology of communism ठीक है idea of the revolution इनको ये कहता है कि ये traitors है जो socialist cause को socialist revolution को क्या करते है खराब करते है तबाह करते है जी number seven इसकी एक theory है theory of imperialism theory of imperialism ये बड़ी जबरदस्त है ये कहता है कि मार्क्स इतना तो बच्चा नहीं था कि वो ये कह तो जाए कि capitalism के अंदर inherent contradictions है और capitalism collapse करेगी करेगी लेकिन collapse की नहीं है इसकी क्या वज़ए इसकी क्या वज़ए मार्क्स हो मर गया था बचारा तब तक तो वहां से फिर लेनन ने उसको आंसर किया है through his theory of imperialism वो क्या कहता है वो कहता है ये industrialized nations वे ना ये बड़ी तेज है इन्होंने क्या किया है बड़ा सा साइकल है भाई इसको समझेगा इन लोगों ने factory लगा ली यॉरप में जिसको आप industrial revolution कहते हूँ factory लगा ली factory से कमाना क्या है profit profit कब आएगा जब क्या होगी production तो production अगर ज्यादा हो जाए जिसको हम over production कहते हैं तो capitalism तो फारग होगी उसको बेचना कहां पर है consumer market कहां पर है तो वो कहता है ये बड़े तेजे हैं इन्होंने जो अपनी production थी या अपनी जो inherent contradictions थी उसको expand किया किस के थूँ imperialism के थूँ कि इन्होंने दूसरे मुलकों के उपर कवजा किये वहां से natural resources को exploit किये और वहां पर जो यहां पर अपनी local production कर रहे थे उसको वहां पर finished goods की सूरत में वहां पर क्या किये बेजाए और वहां से एक word याद रख लें ये कहता है कि इनको हासल हुआ है super profits कौन से जी super profits super capital capital hegemony तो वो कहता है जब ये पैसा वापस आया England में, France में या दुनिया के जिन मुलकों में भी तो उन्हों ने क्या किया है इस पैसे को استعمal किया है bribery के लिए इस पैसे को استعمal किया है bribery के लिए किस को bribery लिए मिसल के तोर पर trade unionism उनको bribe किया है ताकि society के अंदर جो exploitation है और जो existing social order है वो क्या रहे? मेंटेन रहे उसकी वज़ा है ना अगर मैं ट्रेड यूनियन हम सारे लोग ट्रेड यूनिस्ट है ठीक है जो मैंने कहने है वो ही होना है मेरे थू ही सारी लेबर फैक्टरी में काम करने जाएगी तो अगर हमें तर्फाब मिल रही है आठ डॉलर उसकी जगा हमें मिलनी शुरू हो जाए बारा डॉलर तो क्या हमारे मतालबात पूरे हुए हमारी जाएज खोईशाद पूरी होना शुरू हो गई इसका मतलब है मैंने किसको कबूल कर लिया है इंसेंटिव को तो वो जो इंसेंटिव मैंने कबूल किया है लेनन उसको क्या कह रहा है कि डैड इस दा ब्राइबरी फ्रॉम अपना जो कैपिटलिस्ट क्लास है कैपिटलिस्ट है उनकी तरफ से उसको उसमें क्या कहा है इंपिरियलिस्म और याद रखेगा यह कहता है कि जो इंपिरियलिस्म है वो इस दा लास स्टेज उफ कैपिटलिस्म जी इंपिरियलिस्म इस दा फाइनल स्टेज उफ कैपिटलिस्म हो यह नहीं सकता कि कैपिटलिस्म एक स्टेज पर जाकर एक्स्प्लाइटेशन ना करे Massive Exploitation ना करे Global Exploitation ना करे और उसका नाम वो क्या रखता है और यहां से वो कहता है जब Imperialism करते तो अपनी production को बढ़ाते हैं अपने profits को बढ़ाते हैं तो उनको क्या हासल होते Super Profits वो Super Profits को वो इस्तवाल करते हैं जो अपनी inherent contradictions हैं उनको छुपाने के लिए और जो revolutionary class बन सकती थी कौन सी? revolutionary class जो बन सकती थी जिसको आप क्या कह रहे हैं? working class उसको क्या करते हैं? bribe करते हैं और bribe के लिए वो कौन सा अदारा इस्तमाल करते हैं? bribe के लिए वो trade unionism का इस्तमाल करते हैं जी यहां तक कोई समझा आ रही है? कोई पले पढ़ रहे है? जी बिलकुल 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 जी यहां तक clear है? आहो मैं गया हमी सुतीन आना रहना ये remove कर देंगे अब अगर आपने मार्क्स पढ़ा हुए समझा रहा है तो फिर ये मेरा ख्याल है आगे उसकी आपको यही लगता है कि ये उसकी continuity है कुन नई जी रिवीनिस्ट ये रिवीनिस्ट कौन है जी? जिनोंने मार्क्स को सोशलिस्ट थेरी को रिवीन करके उन्होंने एक नया एंगल निकाला कि हमें economic rights की तो बाप करनी चाहिए political rights की बाप नहीं करनी चाहिए तो अभी discuss करेंगे कि ऐसा इतना खतरना क्यों होता है? कि अगर आप economy का part हो और politics का part नहों common sense है वैसे क्योंकि जो असल पावर है वो कौन से कॉरिडॉर्ज में? वो तो political कॉरिडॉर्ज में ठीक है ना power corridors are political corridors तो जब आपने अपने आपको power की रेश से निकाल लिये तो इसका मतलब है आप लेनन की किसी revolutionary scheme का तो हिस्सा नहीं है फिर तो जब आप उसकी revolutionary scheme का हिस्सा नहीं है तो उसके करीब फिर आप फारिग है आप useless जी done होगे अच्छा जी अब अगली बात कर लेते है कि ये दोनों classes जो है वो कहता है कि anyhow इनकी जो struggle है वो जारी है और जो capitalist हैं वो जीत रहे हैं क्योंकि उन्होंने मुख्लिफ incentives निकाल ली है उन्होंने false consciousness क्या कर दी है create कर दी है लोग जो है वो capitalism से नफरत करने की बजाए they have become the addictive of capitalism और capitalism ने बड़े खुबसूरत ideas को साथ साथ mix कर दी है مثلا अजादी बराबरी human rights free will वो जितना भी structure आप लोग पहले पढ़ते हैं ना liberalism में democracy में वो सारे का सारा structure जो है उसको ये कह रहा है कि सब ने capitalism को मस्तेकिन किये और जो cause of revolution या socialism में उसको क्या किये उसको decrease किये तो ये इसी तरह ये सिलसला जो है ये दोनों के दरमयान जो तसल है struggle है वो क्या कर रहा है चल रहा है वो कह रहा है अब problem है एक problem ये कि ये जो लोग है ना जिनका नाम क्या है जी labor class proletariat यहां पर आजिस सब से एक बड़ा इहतलाफ इसका मार्क्स के साथ क्योंके मार्क्स केहता था कि ये जो लोग है ना ये बिचारे इतने को suppress हो जाएंगे कि इनके अंदर खुद ही एक class consciousness क्या हो जाएगे बलकि एक word यूज़ कर ले spontaneous creation of class struggle या spontaneous creation of revolutionary struggle वो create हो जाएगे लेनन ने का बाई जान ये spontaneously कोई नी create हो नी लोग तो सारे capitalism के पीछे लगे हैं लोग किसके पीछे लगे हैं capitalism के पीछे लगे हैं तो अब क्या करना पड़ेगा जी और दूसरा उसने का जी हमारा जो communist टबका है उसके अंदर बड़े लोग है जो liberal है ठीक है उनका पते नहीं चलता प्राइवेट प्रापटी को अस्पायर करते हैं अपनी इंज्वाई भी करते हैं और इदर आके शाम को इनकलाबियत जो है वो भी कर लेते हैं तो इन सब चीजों से बचने के लिए उसने कहा कि ये जो labor या प्रॉलिटेरियत class है ना अगर आप इन से ये तवक्कु रखते हो ना कि इनको revolution लेके आने है तो सबसे पहले क्या करना पड़ेगा सबसे पहले इन के अंदर जो real class consciousness है वो क्या करनी पड़ेगी create करनी पड़ेगी अगर आप मेंसे कोई बचा बहुत अच्छी तरह जाग रहा है और समझ रहा है तो याद होगा मैंने बिल्कुल start पे एक बात की थी base और super structure की ये है वो point कि अब ये क्या कह रहा है कि लोगों के दमाग को पहले क्या करो change करो और end पे उन से करवाना क्या है मौशी इंकलाब ले कि हैने change करवाना सिस्टम को इसका मतलब ये super structure के दुरू base को change करवाना चाह रहा है ये क्या करवाना चाह रहा है super structure change करके तो लोगों को base से दूर करना चाह रहा है समझा रही ने बात की अब class consciousness की definition लिख ले जी class consciousness की definition लिख ले your perception about your perception about how you are related to your perception about how you are related to the mode of production the mode of production जी अब liberal point of view से देखे तो बंदा कहता है कि मैं कौन हूँ imply हूँ और दूसरा बंदा कौन है मेरा employer है और हम दोनों ने जो फैसला किया हुआ हूँ किस बन्याद पर किया हुआ है अपनी मर्जी से अपनी consent से अगर हम इसको लेनिनिस्ट परस्पेक्टिव से देख रहे हैं तो लेनिन क्या कह रहा है कि ये सारा क्या है false consciousness है और original consciousness क्या है कि ये एक class का नाम है have's दूसरे का नाम क्या है have not's और ये have's क्या कर रहे है have not's को use कर रहे है exploit कर रहे है अपने private profit के लिए इन लोगों की जो labor है उन लोगों की labor उसको अपने private benefit के अंदर क्या कर रहे है convert कर रहे है वो कहता है ये है असल class consciousness कि जब लोगों को अपने आपको सोचें करेंगे ना as a class और कौन सी class marginalized class तो फिर जब वो उठेंगे तो वो बतौरे class उठेंगे वो बतौरे person या बतौरे faction नी उठेंगे ऐसा ही होता है ना जब लड़ाई होजे ना कि जी एक गाउं की दूसरे गाउं से लड़ाई है या एक कास्ट की दूसरी कास्ट से लड़ाई है तो फिर क्या होता है फिर एक बंदे की जाती लड़ाई नहीं होती फिर वो पूरा collective वो ये कहता है कि इन्हों ने लोगों को क्या कर दिये individual relations میں باندھی ہے देखें जी मेरा जिसम मेरी मर्जी मैं जहां मर्जी जॉब करूँ आपको पता है ना liberal जो society है उसके अंदर क्या है? rights है कोई भी शखस कोई भी जॉब कर सकते कोई भी शखस कोई भी profession ले सकते कोई भी शखस किसी भी किसम की कारोबारी activity में मलवस हो सकता है तो जब हम liberal point of view से पढ़ते हैं तो बड़ा मजा आता है कि क्या बात है जी क्या बात है ये तो बड़ी अजादी है ये तो बड़ा मजा हो गया है ये तो हर शखस को freedom मिलगी लेकिन जब हम leninist या marxist point of view से सोचते हैं तो तब क्या हो रहा होता है ऐसे लोगों को उस अजादी का चूरन दे के आप उनके अंदर क्या create करते हो false class consciousness और उनके अंदर जो exploitation के relation दोते है उनकी जगा पर आप नया परदा डाल देते हो कौन सा emancipation का अजादी का बराबरी का जमूरियत का पापुलर विल का पापुलर सॉब रैलिटी का सोशल कॉंट्रेक्ट का ये वला चूरन आप देते हो समझारी बात की इसलिए वो कहता है कि ये जो real class consciousness है अगर ये लोगों के अंदर इंस्टिल करनी है तो सबसे पहले इन लोगों की intellectual theoretical theoretical जो training है वो करवानी पड़ेगी intellectual and theoretical training करवानी पड़ेगी ताके कुछ philosophers हो कुछ thinkers हो कुछ intelligentsia हो को intellectual class हो जो क्या कर सके इन बिचारों को guide कर सके इनको protect कर सके बार्जवा कॉन्सपरेसिस से बार्जवा जो इनको चूरन देता है जो capitalist class इनको चूरन बाढ़ती है तो ये जो intellectual training है ये इनको help करेगी ये पहचानने में कि हमने क्या करना है और क्या नहीं करना कौन सा चूरन कबूल करने और कौन सा चूरन हमने कबूल नहीं करना तो ये जो intellectual या theoretical training है ये करवाने के लिए क्या करने के लिए ये करवाने के लिए जिस point के उपर में आना चाहरा था वो point ये है कि आपको चाहिए एक वैन गार्ड पार्टी और यहां से एक तलाफ है मार्क्स का और लेनन का क्यूंके मार्क्स ने किसी भी किसम की ऐसी तन्जीमी धांचे की तश्री नहीं की कि एक पार्टी बनाएंगे फिर उस पार्टी के अंदर ये होगा वो होगा ये उसकी और्गनाइजेशन होगी ये उसकी मैनेजमेंट होगी और कोई नहीं होगा लैनन ने क्या का है लैनन ने का है कि जो revolution है class struggle ये जारी रहेगा और इसको जारी रहने के लिए इसको protect करने के लिए हमें किसकी जुरूत है एक van guard party किस party की ये तीन functions perform करेगी ये party number one theoretical theory related number two economic और number three political जी theoretical economic और political तीन तरह के functions perform करेगी theoretically ये क्या करेगी ये भी मैंने बता दिया कि ये working class की labor class की protection करेगी उनको train करेगी उनको intellectually sound बनाएगी ताके जो revolutionary ideas है उसने कहा था ना revolutionary theory के बगए revolutionary action possible नहीं है तो revolutionary theory वो कौन इनको सिखाएगा कौन इनको capitalism से बचाएगा कौन इनको जो scientific understanding of history है कौन इनको समझाएगा कौन इनको dialectical materialism करवाएगा समझाएगा कौन इनको complex social relations वो उनके उपर guide करेगा ठीक है तो इसलिए ये कहता है कि क्या होनी जरूरी है एक वैंगार्ड पार्टी और उसके अंदर भी एक intellectual elite जो क्या करें जो socialist काज को शेर करती हो socialism के उपर متफिक हो revolution खुझ से लेके आना चाहती हो socially committed हो communically committed हो और वो लोग जो है वो क्या करें वो इनके अंदर एक real जो class consciousness है उसको guard करें उसको protect करें और जो labor class और elite class के दरम्यान जितने भी फरक हैं exploitation है उन सब को इनके सामने scientific ली जो है वो क्या कर सके present कर सके clear होगी बात नमबर टू एकनॉमिक function एकनॉमिक अली जी एकनॉमिक अली ये party क्या करेगी ये जो गलती पीछे economist ने की थी रिविजिनिस ने की थी कि उन्होंने capitalistic bribery को क्या कर लिया था accept कर लिया था वो कहता है कि ये जो party है ये जो लोगों की आम आदमी की message की जो struggle है for class less society जहां पर जो mode of production है वो क्या हो socialized हो mode of production क्या हो socialized हो communized हो equality हो एक और जुमला लिख ले कि there can never be equality of opportunity without equality of end पता लगे कि कमरे में दुडाया सब को गया है लेकिन दुडाने के बाद 100 में से 90 रुपे एक बंदे को दे दिये गे है तो ये equality of opportunity नहीं है according to lenon तो वो जो end पे 90 रुपे है वो जो लेके जा रहा है वो असल तो end बहु हो गया तो lenon चाहता है कि equality of opportunity की बजाए क्या आना चाहिए जी there can never be equality of opportunity without equality of end तो end जो है उसको inverted commas में कर ले end से मुराद क्या है कि किसी भी economic system क्या है by the end of the day उसका output क्या है कितनी wealth generate हुई है कितना पैसा generate हुई है कितनी जमीने acquire की है कितनी नई फ्रक्टरियां लगी है कितनी नई दौलत wealth create हुई है तो अगर उसमें किसी को हिस्सेदार नहीं बनाया हुआ तो फिर इसका मतलब है कोई फाइदा नहीं है so that is the economic function of the vanguard party कि वो क्या करे वो जो अपने शेही हैं उनकी जो struggle है जो labor class है उनकी जो struggle है towards the socialist mode of production towards a classless society towards an equality where results or ends वो क्या किये जाएं socially share किये जाएं क्या किये जाएं जो results and ends है वो क्या किये जाएं socially अगर शेयर किये जाएं collectively share किये जाएं तो ऐसे जो एकनॉमिक मोटिव्स हैं उनको प्रिटक्ट कौन करेगा वैंगर्ड पर्टी और नमबर त्री है पॉलिटिकल फॉंक्शन्स तो इसको समझने के लिए हम यहाँ पर लैनन की थेरी पढ़ेंगे थेरी ओफ स्टेट थेरी ओफ स्टेट जी लैनन कहता है कि जो मार्क्सिस थे ना उन्होंने बड़े राम से जो मार्क्स का जुमला था उसको कौपी कर लिया कि जी एंड पे आके स्टेट क्या हो जाएगी अब बालिश हो जाएगी अब जरा गौर से सुनिएगा जिन्होंने पहले पड़ा भी हुआ है ना मार्क्स को ठीक है वो उनको थोड़ा नई एक चीज और थोड़ा मज़दार चीज आएगी वो कहता है कि जो कैपटलेस एकॉनमी है ना इन्होंने लोगों को बताया है कि सुसाइटी के अंदर मुखतलिफ क्लासेज इग्जिस्ट करती है मसलन इलीट क्लास मिडल क्लास और लेबर क्लास तो चुके इन तीनों के दरम्यान क्या है इंबैलन्स है तीनों के दरम्यान क्या है इंबैलन्स है तो इन को बैलन्स करने के लिए हम क्या इजाद करने जा रहे है स्टेट ताके स्टेट क्या करे एक न्यूट्रल इंपायर के طور پر ताकि अगर कोई एक बंदे ने दूसरे बंदे को गिरा लिये तो रैफरी क्या करेगा जो कमजोर होगा उसको नीचे से निकालेगा और उनको दुबारा से कहेगा चलो भी अब दुबारा लडाई शुरू कर लो और दूसरा लोगों के जहन में बात डाली जाएगी कि भाई स्टेट का और आपकी जो कलास है इसका जो तालुक है वो किस बन्याद पर है ये बेसिकली किस बन्याद पर है कॉनसेंट की बन्याद वो कहता है ये जूट है दोनो बातें जूट है ना तो स्टेट नीट्रल है ना तो state neutral है और ना ही लोग इस state के साथ किस बन्याद पर जुड़े हुए consent की बन्याद तो फिर किस की बन्याद पर जुड़े हुए बहुत खुबसुरत बात वो कहता है state के पास एक capacity है violence plus force वो कहता है लोग obedient इसलिए नहीं है states के के वो consent की बन्याद पर जुड़े हुए लोग इसलिए obedient है तो कि लोगों को पत है और यहां पर ने एक definition लिखने बड़ी मज़दार किसम की definition है state is state is organization of violence and force state is the organization of violence and force तो वो क्या कहता है फिर कि भाई जान जब state किसके उपर चल रही है capacity to violence किसके पास होती है monopoly of violence किसके पास होती है monopoly of force किसके पास होती है तो वो कहता है state जो है ये neutral रहने की बजाए ये क्या करती है ये जो आपकी elite है उसके साथ contract कर लेती है consensus create कर लेती है उनके सब मिली भगत कर लेती है पाकतवर लोगों को इक्तदार में लाती है सरमायादारों को immunities दिलवाती है सरमायादार लोग backhand पर बैठ के political power को manage करते है बेशक military के बंदे हूँ बेशक bureaucracy के बंदे हूँ बेशक police के बंदे हूँ वो businessmen के साथ ठेकेदारों के साथ बड़े बड़े सरमायादारों के साथ वो अपने आपको क्या कर लेते है collaboration में रखते है सब का मकसद क्या होता है state is an accomplice state क्या है in the class exploitation in the class struggle because इसने neutral रहना था ये neutral नहीं है ये associate हो चुकी है align हो चुकी है किस के साथ sorry elite के साथ तो इसलिए वो कहता है कि जब हमारे workers क्या करेंगे revolution लेके आएंगे तो सबसे पहला काम वो क्या करेंगे ये जो state है ना इसका नाम उसने रखा है बार्जुआ स्टेट वो बार्जुआ स्टेट को आके क्या करेंगे खतम करते हैं और एक अपना नया model वो पेश करेंगे कौन सा जी नया model पेश करेंगे वो नया model क्या होगा उसमें लिखें जी number one number one the system of privilege would be abolished यह समझ लीजिए characteristics है लेनन की जो state है या जो उसकी organization बनेगी bureaucratic उसके characteristics है जी number one the system of elite privilege would be abolished जी number two all employees of the state would receive the same wages बेशक आप चौकीदार है बेशक आप साइंटिस्ट है बेशक आप बेरोक्राइट है सब की तरहाएगी है all jobs would be open for all citizens all jobs would be open for all citizens number four या five four there would be no carrierism carrierism के पीछे competition होता है जहाँ competition होता है वहाँ फिर बंदा exploitation की तरफ भी उसको जाना पड़े तो फरक नहीं पड़ता है there would be no carrierism bureaucrats would be subject to public scrutiny public selection and can be recalled anytime and can be recalled anytime can be recalled anytime और अब आ रही है जी सबसे बेहतरीन चीज़ यह इसी जो वैंगार्ड पार्टी है इसकी importance आपको समझ आएगी इस वैंगार्ड पार्टी ने ना इस सारे महौल में क्या प्रोवाइड करनी है centralism क्या प्रोवाइड करनी है centralism तो state भी centralism का नाम ही है ना कि political power को टॉप पर क्या कर लिया जाता है unified कर लिया जाता है लेकिन यह कहता है कि यहां पर जो centralism थी वो base करती थी force की बनियाद पर वो base करती थी violence की बनियाद पर लेकिन जो मेरे वाली हमारी centralism होगी इसका नाम वो रखता है democratic centralism जिन्होंने चाइना का वो पड़ा हुए है constitution या रशिया का उनको पता है कि जो democratic centralism है वो क्या है एक one of the salient features है of the Chinese or Russian constitution अब यह जो democratic centralism है इसमें वो कहता है कि यहां पर जो लोग एकठे रह रहे होंगे सवाल कर सकते ना आप कि जी लोग तो यहां पर भी इकठे रहे है और यहां पर भी इकठे रहे हैं तो फरक क्या हुआ पर फरक क्या है फरक ये है कि यहां पर लोग किस बन्याद पर इकठे रहें यहां पर यह कहता है कि लोग इकठे रहेंगे वोलेंटेरिस्म की बन्याद पर लोग वोलेंटेरिली कॉपरेशन करेंगे वोलेंटरी कॉपरेशन लोग खुद बखुद अपने अंदर से सोशो कम्यूनिस्ट जो टेंडेंसिज हैं इश्टमाइयत कलेक्टिविजम उसका इजहार करेंगे और वोलंटरी काउपरेशन करेंगे और नेक्स्ट अगला पॉइंट लिख लें के जितनी भी स्टेट पावर होगी स्टेट, आल स्टेट पावर वुट बी सब्जेक्टिट टू आल स्टेट पावर वुट बी सब्जेक्टिट टू पब्लिक आए, पब्लिक अकाउंटबिलिटी and communal vigilance communal vigilance जे जे अब एक पड़ी मज़ेदार बात है वो करता है कि पहले जो स्टेट थी ना उसने पता क्या किया हुआ था वो सपोर्ट करती थी किसको कैपिटलिस को कैपिटलिस ने सारा स्टेट की सपोर्ट हासिल करके करना कया बाइद अफ दे डे प्रोड़क्शन करनी है और प्रोड़क्शन करके किसको बढ़ाना है अपने प्रॉफिट्स को समझारी बात की स्टेट की मदद हासिल करके कैपिटलिस ने क्या करना है प्रोड़क्शन और प्रोड़क्शन करके क्या बढ़ाना है profits बढ़ाने तो इसलिए ये कहता है कि जो state थी न वो जान बूझ कर systematically इस तरह की conditions create करती थी जिसके अंदर ज्यादा से ज्यादा production गया हो सके possible हो सके हमें बताया जाता है ना आज कल के जमाने में भी कि state इसलिए exist करती है कि आप सब की जान का ताफूस कर सके state इसलिए exist करती है कि आप सब को रोजगार दे सके state इसलिए exist करती है कि आपको rights दे सके ये लिखा हुआ ना हमारे पाकिस्तान के अंदर भी और दुनिया की हर जमूरियत में लेकिन वो कहता है कि असल में state जो law and order create करती है वो उसको इतना दर्दे दिल नहीं होता कि वो आम आदमी की जिन्दगी के लिए करती है वो इसलिए करती है क्योंकि law and order नहीं होगा तो factory कैसे चलेगी production कैसे होगी बात follow कर रहे है अच्छा right to property दे के याद है lock तो वो क्या देते है आपको right to private property वो कहते है आपने लोगों को चुरन दे दिया है कि हम आपके पैसे और जैदाद के क्या है मुहाफ़स है उसने का अल्ला के बंदो private property के चकर में आपने क्या कर दिया है 10% लोगों को मौशरे के 90% वसायल का आपने क्या बना दिया है मालक बना दिये और पीछले वाले जो 10% रिसोर्सेंस है वो कितने लोगों के पास है 90% लोगों के पास है और उनको आपने क्या चुरन दिया हुआ है तो right to private property का असल फाइदा गरीब आदमी को नहीं हो रहा असल फाइदा किस को और है capitalist को और है क्योंकि उसकी ज्यादा से ज्यादा wealth क्या है बढ़ती जारी और वो ताफूज है उसका किस नाम पे right to private property की बन्यादा समझ जारी बात की उसके बाद state क्या करती है society में इस तरह के social ideas पर्मोट करती है मसलन tolerance pluralism coexistence difference of opinion right of criticism कितने खुबसूरत यह आपको rights नजर आते है in a democratic country और in a democratic state है ना fascination होती है ना कि क्या वात है वई क्या वात है तो वो कहता है basically यह जितने भी social ideas है ना जो state promulgate करती है यह इसलिए नहीं है कि आम आदमी का फाइदा हो सके यह social ideas जरूरी है किस को करवाने के लिए production करवाने के लिए क्यों क्यों क्योंके according to Lenin हम तो society में किस की तबलीग कर रहे है revolution की तो जब state क्या करेगी revolution को ban कर देगी revolution के बारे में बात नहीं करने देगी revolutionist parties को मौका नहीं देगी उनको बद्राम करेगी और उसके alternatively जो different other social ideas है वो बरदाश के नाम पर pluralism के नाम पर tolerance के नाम पर वो क्या करेगी जो class gap है जो class exploitation है उसको legitimize कर देगी वो प्रलॉंग होता रहेगा प्रलॉंग होता रहेगा प्रलॉंग होता रहेगा और एक वक्त आएगा कि लोग समझना शुरू कर देंगे वो जिससे मार्क्स कहता है religion is the opm of the people तो लोग समझना शुरू कर देंगे ये जो भी normal order है जिन्दगी में जो भी आज कर चल रहे है ये अल्ला की तरफ से destined ही ऐसे था ये क्या था? मतलब ये सारा कुछ बना ही ऐसे था यानि कि आपको in short capitalism आपको क्या लगना शुरू हो जाएगी normal world regular world ये अच्छा इसके इलावा भी कुछ होते है इतना used to आप हो जाते हो और उसमें वो कहते है कि ज्यादा जो accomplished है वो कौन है? state है तो अब वो क्या कह रहे है? कि चुके अब हमारी state बन चुकी है हमारे सिमराद workers की तो अब ये state में जो power है वो किसी एक person के पास या एक government के पास नहीं है बलके किस के पास है? सारे लोगों के पास है और mode of production की ownership भी अब किसी एक बन्दे के पास नहीं है बलके किस के पास है? पूरी society के पास है तो इसलिए वो कह रहा है कि यहाँ पर जो हमारी state है वो किसी elite जो कलास है उस से राप्टा नहीं करेगी बलके पूरे के पूरे जो लोग है वो economic productivity का क्या होंगी? हिस्सा होंगे? हिस्सा होंगे fair distribution होगी ठीक है? और किसी को जो बिचारे un-equals होंगे जो नीचे बले लोग है यह leinen के words है कि मेरी state का मकसद ही यह है कि जो un-equals है उनको ज्यादा हिस्सा मिले मकसद कहने का कि लोगों को बराबर कराना है ना state नहीं तो फिर वो इस तरह बराबर कराए यह नहीं है कि जो 2 रपे वाला है उसको 2 रपे बान्दो और जो 100 वाला है उसको को हाँ भाई तू डबल करता जा ठीक जो है ना इस चीज़ को उसने क्या किया है डिस्करेज किया है तो उसकी जगा पर क्या आगया है कि जो कम्यून है लोग है डिमोक्रेटिक और ये आपने चाइना के कॉन्सिटूशन में पढ़ा होगा पीपल्स डिक्टेटिशिप People's Democratic Dictatorship ये term लिखने आँ miraculous People's Democratic Dictatorship यानि कि ये जो भी कारवाई हो रही है इसके पीछे कौन लोग है? majority लोग है तो अब हमारी हकूमत majority की हकूमत है ना के वो elite जो minority है उसकी हकूमत है जी समझा रही है बात की अच्छ जी अब आगे चलते हैं जी स्टेट हमने इस्टाबलिश कर दी सारा खुश कर दिया ठीक है उसने अपनी जो वो कहते हैं करने सूर्तिहाल कि जी आके इक्वालिटी ओफ ऑपरिशनिटी और सारा खुश क्या हो गए इस्टाबलिश कर दीया ठीक है कहने की हद तक वो अपने आपको एंड पे आके किलेम करता है कि मैं कौन हूँ मैं एक डेमोक्राइट हूँ मैं क्या हूँ एक डेमोक्राइट हूँ क्योंके जो हमारी मूवमेंट है वो अल्टिमेटली किसकी रिपर्जेंटेटिव है majority की representative है और ये बाद जो है न ये बड़ी हद तक जब हम democracy को as a number game देखते हैं न तो वाकी ये बाद किसी हद तक हमें क्या मौलूम होती है सही मौलूम होती है बिलकल सही है टाइम क्या हो गए साड़े नो हो गए ज्यादा लंबा हो गए चलें कोई बात जी कुछ समझ आ रही है हाँ जी आप लो ठीक है चलें जी आउनलाइन स्टूडेंट्स कोई नहीं अभी खतम करते हैं माओ को भी न ठीक है ज्यादा टाइम नहीं लगे गए जी बस फिर इस पर बात करेंगे ठीक है नहीं पता भी आयद ज्यादा तो मॉल्वी है ना मॉल्वी समझते हैं माओ इसम के क्या स्पेलिंग होते हैं मेरा ओ रे आगे पीछे हो जाता है चलें जी अब चलते हैं हम किस की तरफ माओ इसम की तरफ सबसे पहला पॉइंट जो माओ इसम है ऐस अ फिलोसिफी ये लेनन ये लेनन और मार्क्स की तरह ये थेरी तरह और एक्षिन इसकी यूनिटी पर यकीन रखता है नमबर वान नमबर टू लेनन और मार्क्स की तरह जो माओ है वो यूनिवर्सल जस्टिस इक्वालिटी इन चीज़ों के उपर क्या करता है यकीन रखता है क्लेर हो गया नमबर टू क्लास फ्रगल हिस्टॉरिकल मिटिरियलिजम इन आइडियास को लारजर कैन्वस में लारजर पिक्चर में ये मार्क्स और लेनन के साथ क्या करता है शेयर करता है लेकिन अब जो सोशलिजम है वो जर्मनी से ट्रैवल करते करते पहले रशीया आई है और अब ये बात है चाइना की बिकाज माओ का तालुक कहां से चाइना से क्लेर होगी बात उसके बाद तीसरी बात दूसरी बात जिसमें ये लेनन के साथ एगरी करता है और वो ये है कि जो रेवलुशन है उसके बगार बिलकुल भी कोई सिलूशन नहीं है रेवलुशन का मतलब क्या है कि जो स्टेट पावर है कौन सी स्टेट पावर है उसको आपने क्या करना है कैप्चिर करना है खतम करने का मतलब कैप्चिर करना है तो उसके लिए इसकी थ्री फोल्ड स्ट्रेटजी है कितरे फोल्ड जी थ्री फोल्ड स्ट्रेटजी नमबर वान गोरीला वार्फेर लैनन ने कहा ना इंकलाब लाने है ये कहता है भाई ये इसकी कोटेशन लिख ले एक जी इसकी कोटेशन लिख ले नहीं एक्शन उक्शन की बात नहीं है जी ये कहता है कि जो पॉलिटिकल फ्र बारल आफ गन जे प्रिटिकल फ्रीडम जो है वो बारल आफ गन से जनम लेती है एन्वेस गोरीला अभी इस पर करेंगे बाद गोरीला वार्फिर जी नमबर टू मैस मोबिलाइजेशन जी नमबर टू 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 ट सबसे पहली बात इसका जो आईडिया आफ रेवलूशन है ना उस पे सीरियस इखतलाफ है मार्क्स और लेनिन के साथ जहां से उरिजिनल माव है ना वो अब हम बात करने लगी मसलिन वो क्या कहता है उसका जो रेवलूशन है और जो लेनिन दोनों का रेवलूशन है वो डालेक्टिकल कॉंटेक्स्ट में मूवमेट होती रहती है जी इस पॉन्टेरियस मूवमेट होती रहती है और एक टाइम आता है कि जब हो क्या अफ्तियार कर लेता है final form अख्तियार कर लेता यानि कि जब कोई और dialect नहीं रह जाता final stage अचीव हो जाती है इसका मतलब है यहां आके revolution खतम हो गया done क्या create होगी ideal society create होगी तो फिर तो इनकलाब की जुरत है ही नहीं इसी तरह जो लेनन है उसका भी सारा यही सूरते हाल है कि वो भी इस सब के एड़ पे वैंगार्ड पार्टी बिना रहा है और उसके जिमें लगा के तो वो एड़ पे क्या create कर वा रहा है एक idea है माओ कहता है कि जो revolution है ना यह permanent है यह continuous process है it will never stop जी permanentness in time and unlimitedness in space यह दो words लिखने है यह उसके original words है permanentness in time and unlimitedness in space और इसके लिए term उसने use की है continuity continuity of revolution continuity of revolution यह वर्डिकले टी आइ अन ऐकस आइ ए यह चाइनीज वर्ड यह उर्ड है इसका मतलब है आल अंडर हेवन अंडर हेवन यह कहता था कि इन किलाब जो है वो तब तक चलेगा या कहां तक चलेगा जी जब तक जो है वो जो कुछ भी है काइनात में जिदर जिदर भी हम पहले हुए जिदर जिदर भी हम जा रहे नमबर त्री नमबर टू इसका सीरियस इखतलाफ है बेस एंड सूपर स्ट्रॉक्चर के उपर लेनिन तो दर्मयान में आ गया था ना ये बिलकुल इदर आ गया है ये कहता है कि असल गेम जो है ना वो बेस की नहीं है असल गेम है सूपर स्ट्रॉक्चर की यानि के इसके लिएक वर्ल लिख ले कि जो material conditions of society है ना वो डिटर्मन नहीं करेंगी लाइफ को बलके जो आइडियाज है जो सूपर स्ट्रक्चर है जो बिलीव से वो डिटर्मन करेंगे किसको जी सोशल स्ट्रक्चर को और सोड़ सोरी एकनामिक स्ट्रक्चर को नमबर त्री इसका जो रेवलूशन है इसका एड़ परपस किसी नए चीज़ को एक तरह से कंस्ट्रक्ट करना नहीं है वो बाद की बात है पहला परपस है उसका डिस्ट्रक्चर करना ताके जो ओल्ड ओर्डर है उसको क्या किया जा सके डिस्ट्राइ किया जा सके उसकी वज़ा है ये कहता है कि ये जो रेवलूशन है ना कॉंटिन्यूटी ओफ रेवलूशन ये क्यों हो रहा है ये इसलिए हो रहा है क्योंके जो बारजवा क्लास है वो दुबारा भी तो रियमर्ज हो सकती है ना हमारे अंदर से भी तो ट्रेटर्स पैदा हो सकते हैं लोगों के अंदर दुबारा से भी तो सेंटिमेट जाग सकते हैं इसलिए रेवोलूशन अफ्टर रेवोलूशन रेवोलूशन अफ्टर रेवोलूशन रेवोलूशन अफ्टर रेवोलूशन जारी रहेगा यह सिल्सला जी जी जो नेक्स पॉइंट है उसके उपर तो क्या बात है नहीं बहुत ज्यादा इक खिलाफ है इसका कलेर माउ है और उस पे यह कहता है कि मार्क्स और लेनन दोनों नहीं अप्रोच इस्तमाल की थी सेंटर पैरिफरी अब यह गबराना नहीं है यह पहले पढ़ा हुए हमें आप कहें न कि यह तो मार्क्स और लेनन ने का ही नहीं उनके कहने का यह मक्सद है और मार्क्स और लेनन दोनों समझते थे कि जो आपकी है ना वरकिंग कलास जो शेहरों में मिशीनों पे फैक्टरियों पे काम करती है वो इनकलाब लेके आएगी माव ने का नहीं यह गलत है इनकलाब को आना पड़ेगा कंट्री साइड से गाओं से तो गाओं में वो कहता है कि ज्यादा लोग कौन है पीजेंट्स तो इसने क्या किये है जो आपकी पीजेंट्री कलास है उसको कहा है कि यह है सेंट्रल फोर्स आफ रेवलोशन असल कलास यह है पीजेंट्स यह क्या करेंगे यह पैरिफेरी से चलेंगे घेरते हुए आएंगे और एविजेंट्वी कहां पहुंच जाएंगे सेंट्र में और सेंट्र पे ना सरफ कब्जा करेंगे बलके सेंट्र में इनकलाब ले आएंगे मार्क्स का और लैनिन का इनकलाब कहां से शुरू होता है अर्बन एरिया से शेहरों से और आइस्ता अस्ता किदर फैलेगा गाओं की तरफ ये शुरुई कहां से करवा रहा है और गाओं से कौन सी किलास है तो इदर क्या हो गया प्रॉलिटेरियत किलास रिपलेस कर दिया उसने किसके साथ पीजेंट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट के आप उपर आगे और इसकी वज़ा है बड़ी खुबसुरत वज़ा बताता है वो लिखने ज़रा कैसा क्यूं होगा क्योंकि हवा में तो बात नहीं करेगा न वो कहते है एक तो ये तदाद में ज्यादे है दूसरा पोर है तीसरा कोरिजियस है और चौता इनकी जो हालत है दे आर बलैक अंड बलीक जेनी तोर पर भी बिचारे बलैंक है कोई पता नहीं है तो इनको समझाना इनको गाइड करना ये आपके पीछे पीछे फॉलवर ये बनेंगे बड़े अच्छे जी और अगरी हमने बात की जी गुरिला वार फिर ये कहता है कि ये जो रेवलूशनी स्ट्रगल है न ये सब फिलम है कि ये वोलेंटेरिली हो जाएगा या कोई वैंगार्ड पार्टी आएगी तो वो थी कि वैंगार्ड पार्टी तो ये भी लेकी आएगा लेकिन ये कहता है कि हमें लोगों को किस में ट्रेंड करना पड़ेगा रेवलूशन के अंदर ट्रेंड करना पड़ेगा इसलिए ये कहता है लोगों का तो इतबार भी कोई नहीं मोका आने पे भाग जाए इसलिए हमें जूरूरत है प्रॉफेशनल रेवलूशनरीज की। किनकी प्रॉफेशनल रेवलूशनरीज जो ट्रेंड हो लडाई में, जो ट्रेंड हो स्टॉघल में, जिनकी ट्रेनिंग हो उस सारी सिट्वेशन को हैंडल करने की डील करने की और जिनकी अंदर केपिबिलिटी हो कि वो गुरिला वार्फेर यनि कि कतल उ गारत मार्क उटाई अगर लड़ना पढ़ जे गन चलानी पढ़ जे वो अभी उसने का ना कि पोलिटिकल पावर जो है तो इसलिए जो वैपनाईजेशन है बंदू का इस्तमाल है बड़ी लॉजिक देता है बड़ी कवाल की लॉजिक देता है कैसे अभी थोड़ी दर पहले लैनन ने क्या का था कि स्टेट क्या होती है force और violence का हसीन इम्तिजाज है वो क्या है मियार और मिकदार का हसीन इम्तिजाज तो वो कहते है जब आप इनके खनाफ गड़ोगे तो वो तो आपको मारेगे तो उसको equate करने के लिए आपके पास terror of balance balance of terror करना पड़ेगा न कि जितना ये आपको ड्रा सकते हैं आप भी इनको जितना वो आपको मार सकते हैं आप भी उनको मार सकते हैं तो फिर मुकाबला होगा ना फिर revolution पर अपना struggle होगी डाइटर्स काइम रहेगी तो इसलिए वो कहते हैं कि ये जो गुरिला warfare है ये this is one of the most important strategies of Mao जिनको पढ़ा जाता है समझा जाता है और उनको एप्रिशेट किया जाता है गुरिला warfare अच्छा आसिफ तफैल साब जो TLP है ना या जो भी है वो Maoism नहीं है ठीक है वो एक और सिट्वेशन है ये अच्छा भी एलेन भी रहन दो जो जो सिट्वेशन माउ पढ़ो ठीक है अगे रहन दो जो सिट्वेशन है एनिवेस ठीक है पहले लाद सेंस्ट्रिप होए है ठीक है जी तो ये गुरिला warfare जो है ये एक सबूत है कि जो माउ साब है जी अनीला USSR का constitution जो है वो तो आज हमारी class का एजड़ा नहीं है ठीक है लेकिन ये अगर आपने कर ली है तो समझें कि आपने जा कि आप पढ़ेंगे तो आपको खुद से भी आप कर सकते है अच्छा क्या बात में करने लगए था मिला ने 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 उसके आगे कौन सा हाँ कि जो माओ साव है इनके ये फिर बकाईदी से इन्होंने चाइना को आपको पता है चलाया भी है तो चाइना के अंदर काफी revolution ने जो इनके अंडर आए हैं इन्होंने इतना कुछ बंदा मारा है इतना कुछ बंदा मारा है कि बंदा हिरान हो जाता है क्यों एक दफ़ा कोई इनकलाब लेके आते थे पावर में आते थे जो अपने मखालफी ने उनको मारना शुरू कर दे ले या जो लोग उसको रिजिस्ट करते थे फिर इस तरह करते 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 बहुत ज्यादा या जो वाइलन्स है ठीक है और या जो गुरिला या वैसे ओवराल वारफेर है ठीक है वो इनकी practical strategy भी रही है और theoretically भी ये क्या है उसके उपर clear तो ये सारा कुछ करने के लिए वो कहते हैं again you need a vanguard party कौन से जी vanguard party ये party क्या करेगी ये peasants को united रखेगी ये party peasants को united रखेगी ये party peasants को revolutionary struggle के अंदर motivate रखेगी ये उनके अंदर वोई बात class consciousness को क्या करेगी जगाए रखेगी ये उनको train करेगी ये उनको protect करेगी ये उनके दरम्यान coordination क्रिएट करवाएगी जी next और अगेन ये जो vanguard party है इसके अंदर भी democratic centralism होगी सारे लोगों की वो जो क्या कहते हैं collective ownership होगी और उपर टॉप पे जो party leadership है और और लोगे वो क्या करेंगे वो intellectual लोग होंगे और वो उस सारी चीज़ को organize भी कर रहे होंगे manage भी कर रहे होंगे और लोगों को theoretical और intellectual जो guidance है वो भी क्या कर रहे होगे प्रॉइड कर रहे होगे जी एक और concept लिखने मैस लाइन माओ कहता है कि ये mass line जो है ये create की जाएगी बजाए कि कोई central हकूमत हो जो काम करे ठीक है जो areas है local areas है वहाँ पर क्या create किये जाएंगे ये word है commune तो ये वो local units होंगे जिसमें कोई मुन्तखिब हकूमत तो नहीं होगी लेकिन जो लोग होंगे वो socially और collectively लोगों को responsible होंगे accountable होंगे और वहाँ पर ही लोगों की जो जुरूरियात हैं उनको क्या किया जाएगा पूरा किया जाएगा और ये जो mass lines हैं ये उपर center में आके तो main जो आपकी party है या आपकी जो center level पर organization है उसके साथ क्या होंगी जुड़ी होई होंगी अटैच होंगी और आखरी बात वो कहता है कि ये commune के लिए ये सारे नजाम के लिए क्या हमें लोगों को मारना पड़ेगा नहीं वोई लेनन वली बात ये भी कहता है कि ये सारा process किस बन्याद पर होगा ये सारा corporation voluntary corporation होगा voluntary corporation होगा done होगे जी तो that's it marks आ जाए तो लेनन और माओ को थोड़ा थोड़ा एड़ कर दे लेनन आ जाए तो marks से start ले और end पे थोड़ा सा माओ भी एड़ कर दे अगर लेनन और marks दोनो एकठे आ जाए तो अब आप इस position में हैं कि आप दोनों के दरमयान कुछ similar points भी लिख सकते हैं और कुछ dissimilar points भी लिख सकते हैं जी बिल्कुल